Hello students, good morning या good afternoon. Welcome to our YouTube channel. My name is Abhinav Joshi. I hope you are all doing good. तो स्टूडेंट्स आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे पूरे हफ्ते की पूरे हफ्ते की Current Affairs की रिवीजन करेंगे मंडे टू संडे, ठीक है। तो ट्वेल्थ ऑफ जुलाई से लेके एटीन्थ ऑफ जुलाई के बीच में पूरा हम वीक रिवाइज करेंगे। और ये जो क्लास है स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन आंसर्स बेस्ड क्लास है। तो ये पूरी एक क्वेश्चन आंसर्स बेस्ड क्लास है, बहुत सारे क्वेश्चंस हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। जल्दी से मैं देख लेता हूँ क्लास की ऑडियो वीडियो में कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही। क्लास की ऑडियो वीडियो बिल्कुल ठीक है, तो फिर हम क्लास को शुरू करते हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो मुझे तो क्लास की ऑडियो ऑडियो वीडियो में कोई भी प्रॉब्लम नहीं लग रही। शुरू करते हैं इस क्लास को। Good morning, good afternoon, welcome to the YouTube channel. My name is Abhinav Joshi. Students Monday से लेके ट्वेल्थ ऑफ जुलाई से लेके संडे मतलब आज तक पूरे हफ्ते को हमको रिवाइज करना है, ठीक है, क्वेश्चन आंसर्स फॉर्मेट में। मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ इस क्लास का स्ट्रक्चर क्या होगा। Hello everyone, good morning, good morning everyone, good morning Sahil, good morning Hema, everyone, hello, good morning, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ये पूरी क्लास का स्ट्रक्चर क्या होगा, हम इस क्लास को छः पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। हर एक पार्ट में फोर्टीन क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। छः पार्ट में डिवाइड करेंगे, हर एक पार्ट में फोर्टीन क्वेश्चन होंगे। जो फोर्टीन क्वेश्चन है इसमें पहले दो क्वेश्चन होंगे स्टैटिक अफेयर्स के, अगले आठ क्वेश्चन होंगे Current Affairs के, अगले दो क्वेश्चन होंगे सोशल स्टडीज़ के और लास्ट के दो क्वेश्चन होंगे फाइनेंस और बैंकिंग के, ठीक है। तो इस तरह से पूरा स्ट्रक्चर चलेगा। Hello everyone, good morning, welcome, good morning. तो छः पार्ट्स होंगे टोटल इस क्लास के, हर एक पार्ट में फोर्टीन क्वेश्चन। हर फोर्टीन क्वेश्चन जो आपसे मैं पूछूंगा उसमें पहले दो क्वेश्चन होंगे स्टैटिक के, अगले आठ क्वेश्चन होंगे Current Affairs के, अगले दो क्वेश्चन होंगे सोशल स्टडीज़ के और अगले दो क्वेश्चन होंगे फाइनेंस और बैंकिंग के, ठीक है। तो good morning everyone, good morning. शुरू करते हैं स्टूडेंट्स आज की क्लास को। तो क्लास को शुरू करें उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स मेरे बारे में। मेरा नाम है abhinav joshi. तीन साल से ज़्यादा टाइम से मैं स्टूडेंट्स को Current Affairs, स्टैटिक अफेयर्स और बैंकिंग अफेयर्स की तैयारी करवा रहा हूँ वेरियस गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए। स्टूडेंट्स Unacademy प्लेटफॉर्म पे फोर्टीन ऑफ जुलाई से नए बैचेस शुरू हो चुके हैं। ये हमारी कंट्री का बेस्ट प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप बैंकिंग एग्जाम्स की तैयारी कर सकते हो। बहुत सारे बैचेस आप लोगों के लिए क्रिएट कर दिए गए, जैसे accelerator batch for SBI clerk बना दिया गया। उसके अलावा target S B I P O, I B P S P O, Ranvijay C E T batch और वो सारे बैचेस जो कि आने वाले एग्जाम में आपकी मदद करेंगे। स्टूडेंट सारे बैचेस को आप लोगों के लिए क्रिएट कर दिया गया है। जो भी बैचेस आपको यहाँ पर मिलेंगे उनमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखा जाता है। पूरा सिलेबस कवर कराया जाए, टॉप एजुकेटर्स आपको पढ़ाएं, पीडीएफ स्टडी मटेरियल दिया जाए, वीकली क्विज मॉक टेस्ट रखा जाए और डेडिकेटेड डाउट किंग सेशंस आप लोगों के लिए रखे जाए। आपको स्टूडेंट्स अनअकैडमी कॉम्बैट के बारे में जरूर पता होना चाहिए। हर संडे इस टेस्ट को रखा जाता है। बहुत तरह के स्कॉलरशिप आप यहाँ पर जीत सकते हो। सिंपली अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर जाओ, कॉम्बैट पे करो, रेफर कोड मांगा जाए तो A B H F five zero refer code डाल के आप अपने आप को इनरोल कर सकते हो। अगर आप बैंकिंग सेक्टर की तैयारी करना चाहते हो तो इस टाइम प्रॉमिस ऑफ एक्टिव है। एक साल की सब्सक्रिप्शन में चार एडिशनल महीने फ्री, दो साल की सब्सक्रिप्शन पे छः एडिशनल महीने फ्री। कॉम्बोज देख रहे हो तो बैंकिंग एसएससी कॉम्बो भी इस टाइम पे स्टूडेंट्स आपके लिए बिल्कुल एक्टिव है। उसके अलावा यहाँ पर आरबीआई नाबार्ड कॉम्बो भी आप लोगों के एक्टिव है। ये कॉम्बोज भी आप जरूर देख सकते हो, ठीक है।
जुलाई महीने में कौन कौन से ऑफर्स, कितनी ड्यूरेशंस के ऊपर कितने कितने एडिशनल बेनिफिट्स और क्या प्राइजेस रखे जाएंगे, सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों के लिए लगा दी है। इस इन्फॉर्मेशन को आप बिल्कुल चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद स्टूडेंट्स मैं आपको बता दूं, अगर आप स्पेसिफिकली बैंकिंग एग्जाम की तैयारी करना चाहते हो तो ये ड्यूरेशंस के हिसाब से ये प्राइजेस पे आपको सब्सक्रिप्शन बिल्कुल ही अवेलेबल हो जाएगी, ठीक है। ठीक है <clears throat> ठीक है स्टूडेंट्स, तो कोई भी कोर्स परचेज करना हो किसी भी ड्यूरेशन के लिए रेफरल कोड यूज़ करो A B H A five zero, additional ten percent off आपको यहाँ पर बिल्कुल मिल जाएगा, ठीक है। अनअकैडमी के कोर्सेज में मिलता है क्या, डेली लाइव क्लासेस, बहुत ज़्यादा स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज, लाइव टेस्ट और क्विजेस, उसके अलावा unlimited access to all the material. बहुत सारी चीज़ें अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे फ्रीली भी अवेलेबल होती है, टेस्ट सीरीज, वीडियोस वगैरह, इसको भी आप जरूर जाकर चेकआउट कर सकते हो, ठीक है students. We are all set for we are all set for the class, let's crack it. शुरू करते हैं हम अपनी आज की क्लास को। एक बार मैं वॉल्यूम चेक कर लेता हूँ, ठीक है। तो मेरी तरफ से तो स्टूडेंट्स वॉल्यूम बिल्कुल क्लियर है, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो शुरू करते हैं स्टूडेंट्स आज की क्लास को। अगर आपको क्लासेस के पीडीएफ लिंक्स और क्लासेस के लिंक्स चाहिए होते हैं तो आप यहाँ पर एक Telegram channel C A by abhinav joshi Unacademy को ज्वाइन कर सकते हो। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, सारी आपको इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। तो 12 जुलाई से लेकर 18 जुलाई, मतलब मंडे से लेकर संडे तक पूरे हफ्ते को हमको रिवाइज करना है। टोटल 6 पार्ट्स में क्लास होगी, हर पार्ट में 14 क्वेश्चंस। इन क्वेश्चंस को आगे डिवाइड किया जाता है, 2 क्वेश्चन स्टैटिक अफेयर्स के, 8 क्वेश्चन Current Affairs के, 2 क्वेश्चन सोशल स्टडीज के और 2 क्वेश्चन फाइनेंस और बैंकिंग के। शुरू करते हैं स्टूडेंट्स अपनी क्लास को। पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का। दिए गए ऑप्शन में से हमारी कंट्री के एनएसए, इस टाइम पे हमारी कंट्री के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर कौन है? एम के नारायण, अजीत डोभाल, ब्रिजेश मिश्रा या फिर शिव शंकर मेनन। कोशिश करो। Who among these is the present national security adviser of our country? कोशिश करो। uh, मैंने स्टूडेंट्स वॉल्यूम चेक करी तो मेरे हिसाब से तो वॉल्यूम में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। आप एक बार अपना भी प्लीज़ चेक कर लो, वॉल्यूम में कोई दिक्कत तो नहीं आ रही, ठीक है स्टूडेंट्स। तो who among these is the present national security adviser of our country? M K Narayan, Ajit Doval, Brijesh Mishra या फिर शिव शंकर मेनन। स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, अजीत डोभाल। आपने इनको बहुत बार सुपर कॉप या फिर एक इंटेलिजेंस एजेंसी के एक एजेंट की तरह सुना होगा इनके बारे में। तो हमारी कंट्री के जो इस टाइम पे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, उनका नाम है अजीत डोभाल। इनके पास वही आप कह लो स्टेटस होता है, वही पर्क्स होते हैं जो कैबिनेट मिनिस्टर को दिए जाते हैं, ठीक है। हमारी कंट्री के जो प्राइम मिनिस्टर है उनकी जो टीम होती है उसमें तीन तरह के मिनिस्टर होते हैं। कैबिनेट मिनिस्टर होते हैं, फिर मिनिस्टर ऑफ स्टेट होते हैं, कैबिनेट मिनिस्टर होते हैं, मिनिस्टर ऑफ स्टेट होते हैं और उसके बाद होते हैं डेप्यूटी मिनिस्टर्स। इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं कैबिनेट मिनिस्टर, जैसे राजनाथ सिंह होंगे, निर्मला सीतारमन, ये सब कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं। वही स्टेटस दिया जाता है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर को। आपको नाम से समझ लग रहा है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर मतलब कंट्री की सिक्योरिटी इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी। अगर कंट्री में कोई भी सिक्योरिटी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो प्राइम मिनिस्टर सबसे पहले इनसे बात करते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं स्टूडेंट्स, सेकंड क्वेश्चन हमारा स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का आप लोगों के सामने। सुल्तानपुर नेशनल पार्क इंडिया की कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? Where is this Sultanpur national park located in our country? क्या ये आपको मिलेगा राजस्थान स्टेट में, पंजाब स्टेट में, हरियाणा में या फिर सिक्किम में? कोशिश करो।
Sultanpur national park is located in which state of our country? Rajasthan, Punjab, Haryana या सिक्किम? कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। तो मैं देख रहा हूँ काफ़ी सारे लोगों ने अटेम्प्ट करना शुरू कर दिया है। स्टूडेंट्स इसका जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, हरियाणा। बिल्कुल सही, हरियाणा स्टेट के अंदर आपको मिलेगा सुल्तानपुर नेशनल पार्क। बिल्कुल ही स्टूडेंट्स, अगर मैं आपसे एक और एडिशनल यहाँ पर क्वेश्चन पूछूं, क्वेश्चन आपसे मैं ये पूछ रहा हूँ कि हमारी कंट्री में परसेंटेज के हिसाब से सबसे लोएस्ट फॉरेस्ट एरिया, सबसे लोएस्ट फॉरेस्ट एरिया किस स्टेट में है, ये भी आप मुझे बता सकते हो। परसेंटेज के हिसाब से बताना, एरिया के हिसाब से नहीं, ठीक है। तो सुल्तानपुर नेशनल पार्क ये 142 हेक्टेयर्स में फैला हुआ एक नेशनल पार्क है, आपको गुड़गांव हरियाणा के पास ही मिलेगा। बिल्कुल सही स्टूडेंट्स, इसका सही आंसर है हरियाणा ही सबसे परसेंटेज के हिसाब से फॉरेस्ट कवर में सबसे कम फॉरेस्ट कवर हरियाणा के अंदर ही है। ठीक है स्टूडेंट, शुरू करते हैं अपने Current Affairs कैटेगरी के क्वेश्चन को। थर्ड क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, इंडियन आर्मी ने एक फायरिंग रेंज जो कि गुलमर्ग जम्मू एंड कश्मीर में उसका नाम रख दिया है एक बॉलीवुड एक्ट्रेस के नाम पर। आपसे पूछा रहा है किन बॉलीवुड एक्ट्रेस के नाम पर इस फायरिंग रेंज का नाम रखा गया है? प्रियंका चोपड़ा, विद्या बालन, दीपिका पादुकोण या अनुष्का शर्मा। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। Good afternoon, good afternoon. Indian Army has named a firing range at Gulmarg in Jammu and Kashmir after which of these Bollywood actresses? तो बिल्कुल से आप लोग अटेम्प्ट कर रहे हो ऑप्शन बी विद्या बालन इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही सही आंसर। मैं आपको दिखा देता हूँ एक news article, Indian Army names military firing range after Vidya Balan in Vidya Balan in Gulmarg Kashmir. तो मेन यहाँ पे इनिशिएटिव क्या था कि जिस तरह से विद्या बालन ने हमारी कंट्री की फिल्म इंडस्ट्री बॉलीवुड में जो कॉन्ट्रीब्यूशन दी है उसको देखते हुए ये जो फायरिंग रेंज है इसका नाम रखा गया है विद्या बालन के नाम पर। आगे चलते हैं स्टूडेंट्स, फोर्थ क्वेश्चन। क्वेश्चन है हमारा Current Affairs कैटेगरी का। आपसे पूछा जा रहा है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने रिसेंटली एक ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 500 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है किस कंपनी के साथ? इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर मैन्युफैक्चर की जाएगी और सप्लाई की जाएगी Akash missile system Indian air force को। रिसेंटली ये कॉन्ट्रैक्ट किसके साथ साइन किया गया है? Hindustan Aeronautics Limited, Bharat Heavy Electricals Limited, Bharat Dynamics Limited या फिर ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की, फिर मैं आपको थोड़ा समझाता हूँ कि जो आकाश मिसाइल सिस्टम है ये क्या काम करता है, कैसे काम करता है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स इसका जो बिल्कुल ही सही आंसर है मैं आपको बताता हूँ वो है BDL, Bharat Dynamics Limited. BDL असल में सप्लाई करेगा और मैन्युफैक्चर करेगा Akash missile system Indian air force के लिए। देख सकते हैं एक news article, Bharat Dynamics Limited sign rupees 499 crore deal with Indian Air Force for Akash missile system. अब मैं आपको समझाता हूँ ये करता है क्या। देखो आकाश मिसाइल सिस्टम ना एक एयर डिफेंस का सिस्टम है। एयर डिफेंस मतलब कि जैसे अगर आपने इसको दिल्ली में लगा दिया तो दिल्ली के आसपास का 15 20 30 किलोमीटर का जो एरिया, अगर उसमें कोई भी एक ऐसा एयरक्राफ्ट आ जाता है जिसके बारे में हमको नॉलेज नहीं है और हमको ऐसा लगता है कि ये शायद एनिमी एयरक्राफ्ट हो सकता है, तो इसकी आकाश मिसाइल सिस्टम में से एक मिसाइल जाएगी और वो जाके हवा में ही उस एयरक्राफ्ट को गिरा देगी, ठीक है। इसको बोलते हैं एयर डिफेंस सिस्टम। और ये जो मिसाइल होती है, जो ये मिसाइल उड़ेगी, इसको बोलते हैं सैम। सैम होती है सरफेस टू एयर मिसाइल, जो सरफेस से उड़े मतलब ज़मीन से उड़े और हवा में जाके वार करे, ठीक है। अब ये जो भारत, ये जो आकाश मिसाइल सिस्टम है, इसको बनाया तो सारा डीआरडीओ ने, ठीक है, इसकी रिसर्च और डेवलपमेंट सारी डीआरडीओ ने करी है, पर इसको मास स्केल पे जब भी प्रोड्यूस करना, बड़े स्केल पे प्रोड्यूस करना, वो बीडीएल ही करता है, भारत डायनामिक्स लिमिटेड, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पांचवा क्वेश्चन Current Affairs कैटेगरी का आप लोगों के सामने। Department of public enterprises DPE अब तक ये काम करता था मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्रीज और पब्लिक एंटरप्राइजेस के अंदर। रिसेंटली इसको शिफ्ट कर दिया गया किसी नई मिनिस्ट्री में। आपसे पूछा रहा है किस मिनिस्ट्री के अंदर डाल दिया गया है डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेस को। क्या इसको रखा गया ministry of commerce and industry, ministry of social justice and empowerment, ministry of home affairs या फिर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। कोशिश करो। The Department of Public Enterprises, which was until now under the Ministry of Heavy Industries and Public Enterprises, has been shifted and brought under the purview of which ministry? किस मिनिस्ट्री के अंदर अब इसको शिफ्ट कर दिया गया? Commerce and industry, social justice empowerment, home affairs या फिर फाइनेंस। स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है, अब इसको डाल दिया गया है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर। मतलब पहले ये था मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्रीज और पब्लिक एंटरप्राइजेस के अंदर, यहाँ से इसको डाल दिया गया मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में। तो अब ये मिनिस्ट्री में से ये तो पब्लिक एंटरप्राइजेस निकल गया, तो इसको सिंपली हम बोलेंगे अब सिर्फ मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्रीज। अब मैं आपको समझाता हूँ रीजन क्या है कि क्यों मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में डाला गया। पहले न्यूज आर्टिकल देख लो। Government brings department of public enterprises under finance ministry. Reason क्या है इसके पीछे? रीजन बहुत सिंपल है। देखो, गवर्नमेंट करना चाहती है डिस डिसइन्वेस्टमेंट। डिसइन्वेस्टमेंट अच्छे से किया जा सके तभी इसको रखा गया मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर। अब डिसइन्वेस्टमेंट क्या होता है देखो, डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेस उन सब, ये जो डिपार्टमेंट है ये उन सब कंपनीज के बारे में सारी इंफॉर्मेशन रखता है जो कि सरकारी कंपनी, पब्लिक एंटरप्राइजेस मतलब सरकारी कंपनी। अब सरकारी कंपनियों में गवर्नमेंट करती है डिसइन्वेस्टमेंट। डिसइन्वेस्टमेंट क्या होता है? जैसे कोई सरकारी कंपनी है एलआईसी, एलआईसी का जो हंड्रेड परसेंट ओनरशिप है ना, सौ परसेंट ओनरशिप वो भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास है, पर गवर्नमेंट इसमें से कुछ ओनरशिप, कुछ परसेंट ओनरशिप मार्केट में रिलीज कर देगी। जैसे आपने सुना होगा शेयर मार्केट में शेयर्स रिलीज किए जाते हैं, इसी तरह से एलआईसी की कुछ परसेंट ओनरशिप मार्केट में रिलीज करी जाएगी। लोग एलआईसी की ओनरशिप खरीदना चाहेंगे क्योंकि इतनी बड़ी कंपनी है, बदले में लोग थोड़ा पैसा देंगे गवर्नमेंट को, तो गवर्नमेंट को क्या मिलेगा, एलआईसी में थोड़ा प्राइवेटाइज करके डिसइन्वेस्ट करके काफ़ी सारा पैसा मिलता है। हर साल गवर्नमेंट टारगेट रखती है कि हम डिसइन्वेस्टमेंट से एक लाख करोड़, डेढ़ लाख करोड़, दो लाख करोड़ जुटाएंगे। तो जो सरकारी कंपनी है उसमें से थोड़ा थोड़ा गवर्नमेंट अपना जो हिस्सा है वो प्राइवेट में रिलीज कर देती है, इसको बोलते हैं डिसइन्वेस्टमेंट। अब अगर department of public enterprises ministry of finance के अंदर काम करेगा तो डिसइन्वेस्टमेंट का प्रोसेस थोड़ा ईजिली किया जा सकता है, ठीक है। I hope ये चीज़ आपको समझ में आ चुकी है। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे, six question current affairs category का। जैसे स्टूडेंट्स आपको पता है कि आज से कुछ दिन पहले हमारी कंट्री में कैबिनेट रीशफलिंग हुई। सिर्फ कैबिनेट रीशफलिंग नहीं हुई, हम बोलेंगे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की रीशफलिंग भी हुई और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को एक्सपैंड भी किया गया। पहले कितने कुछ 44 45 मिनिस्टर्स थे, अब ये नंबर 77 तक जा चुका है, तो एक्सपैंड भी हुई है मिनिस्टर्स। और रीशफलिंग तो हुई है, कुछ मिनिस्टर्स को कोई और मिनिस्ट्री दे दी गई, कुछ से मिनिस्ट्री वापस ले ली गई। इससे आपसे पूछा जा रहा है हमारी कंट्री के नए रेलवे मिनिस्टर कौन है? अश्विनी वैष्णव, भूपेंद्र यादव, हरदीप सिंह पुरी, मनसुख मांडविया। कौन है हमारी कंट्री के नए रेलवे मिनिस्टर? कोशिश करो।
बिल्कुल से आप लोग बिल्कुल सही अटेम्प्ट करें ऑप्शन नंबर ए अश्विनी वैष्णव। तो आप देख सकते हो ये है अश्विनी वैष्णव, इतनी अच्छी पिक्चर नहीं है। अश्विनी वैष्णव को दी गई है रेलवेज, कम्युनिकेशन एंड इलेक्ट्रॉनिक्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री हमारी कंट्री की, ठीक है। इससे पहले कौन थे? इससे पहले थे पीयूष गोयल। इससे पहले पीयूष गोयल हमारी कंट्री के रेलवे मिनिस्टर थे, अब बन चुके हैं अश्विनी वैष्णव, ठीक है स्टूडेंट्स। आगे चलते हैं, चलते अपने सेवेंथ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है हमारा current affairs कैटेगरी का आप लोगों के सामने। Dash enters India's railway map as first passenger train reaches the state. दिए गए ऑप्शन से आपके हिसाब से वो कौन सी स्टेट है जहां पर पहली बार एक पैसेंजर रेलवे ट्रेन पहुंची है और ये जो स्टेट है ये इंडिया के रेलवे मैप से जुड़ चुकी है? क्या इसका सही आंसर है उत्तराखंड, त्रिपुरा, मणिपुर, गोवा? कोशिश करो। तो जितना मैं देख रहा हूँ काफ़ी सारे लोगों ने अटेम्प्ट करना शुरू कर दिया स्टूडेंट्स। इसका बिल्कुल ही जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी मणिपुर। बिल्कुल सी मणिपुर स्टेट। आपको दिखाते हैं news article, Manipur enters India's railway map as first passenger train reaches the state. देखो हमारी कंट्री में ना रेलवेज ने हमको बहुत ज़्यादा हेल्प किया, इंडिपेंडेंस से लेके अब तक रेलवेज ने बहुत ज़्यादा हेल्प किया, पर अब रेलवेज को थोड़ा एक्सपैंड करना, थोड़ा मॉडर्नाइज करने का टाइम आ, आ चुका है। नॉर्थ ईस्ट में रेलवेज को अभी काफ़ी पोटेंशियल गेन करना है और हिमालयन स्टेट जैसे Jammu and Kashmir union territory हो गया, कुछ हद तक हम शायद लद्दाख भी पहुंच पाएँ, उत्तराखंड में हमको और ट्रेन चलानी पड़ेगी। तो ये प्रोजेक्ट्स बहुत बड़े होने वाले, ठीक है। इसके लिए बड़े बड़े ब्रिजेस, बड़े बड़े टनल्स बनाने पड़ेंगे। पर अगर एक बार हमने अपनी कंट्री को बहुत अच्छे से रेलवे से कनेक्ट कर दिया, उसके बाद चाहे पैसेंजर ट्रेन हो चाहे गुड्स ट्रेन हो, उसमें हमको काफ़ी फ़ायदा होने वाला है, ठीक है। हमको जो रोड पे डिपेंडेंस है वो थोड़ी हमारी कम हो जाएगी, इसलिए यहाँ पर रेलवे जो है वो काफ़ी अपनी तरफ से इनिशिएटिव्स ले रहा है, ठीक है। चलते हैं स्टूडेंट्स हम अपने एट्थ क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का आप लोगों के सामने। रिसेंटली एक बुक आई है, उसका नाम है दी प्रेगनेंसी बाइबल। इस बुक के ऑथर कौन है? Name the author of the book the pregnancy Bible. Vidya Balan, Anushka Sharma, Neha Dhupia या फिर करीना कपूर खान। कोशिश करो, कौन है ऑथर एक बुक का the pregnancy Bible? Vidya Balan, Anushka Sharma, Neha Dhupia या फिर करीना कपूर खान। तो कोशिश करो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। तो आप लोगों ने अटेम्प्ट करना शुरू कर दिया, बिल्कुल ही सही आंसर है option number D Kareena Kapoor Khan, ठीक है। इस बुक पे थोड़ी कंट्रोवर्सी भी हो गई थी बाइबल वर्ड की वजह से। तो देख सकते हो Kareena Kapoor Khan introduces her third child. Third child मतलब आपको पता होगा कि सेकेंड टाइम ये मदर बने, तो इन्होंने इस बुक को अपना तीसरे चाइल्ड की तरह बताया और इन्होंने अपना जो पूरा प्रेगनेंसी का uh, जो अपना एक्सपीरियंस था उसको यहाँ पर शेयर किया, ठीक है। चलते हैं हम अपने नाइन्थ क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है स्टूडेंट्स current affairs कैटेगरी का आप लोगों के सामने। अमेजॉन एक बहुत ही बड़ा ब्रांड अमेजॉन ने लॉन्च कर दिया अपना पहला डिजिटल केंद्र इंडिया की कौन सी सिटी में? Amazon has launch its first digital केंद्र in India in which city? Hyderabad, Agra, New Delhi या सूरत। कौन सी सिटी में, इंडिया की कौन सी सिटी में अमेजॉन ने लॉन्च कर दिया है अपना पहला डिजिटल केंद्र। तो स्टूडेंट्स इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी। फाइनेंशियली बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्पेशली गुजरात स्टेट के लिए सूरत। तो आप देख सकते हैं न्यूज़ आर्टिकल विजय रूपानी जो कि चीफ मिनिस्टर गुजरात के, उन्होंने लॉन्च कर दिया है अमेजॉन का पहला डिजिटल केंद्र सूरत में। पर गुजरात की कैपिटल सूरत नहीं है, गुजरात की कैपिटल गांधीनगर है, ठीक है। आगे चलते हैं स्टूडेंट्स, चलते हैं हम अपने दसवें क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का। आपको जैसे पता है कुछ दिन पहले कैबिनेट रीशफलिंग और कैबिनेट एक्सपेंशन हुई, उससे एक या दो दिन पहले गवर्नर्स की रीशफलिंग हुई थी। आठ स्टेट्स को नए गवर्नर मिल गए और ये जो गवर्नर की रीशफलिंग होती है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करते हैं। आपसे पूछा जा रहा है कौन बन गए हैं नए governor of Goa. Who has been appointed as the new governor of Goa? P S Sreedharan Pillai, Bandaru Dattatreya, Rajendra Vishwanath Arlekar, Satyadev Narayan Arya. इसमें से गवर्नर कौन बने हैं गोवा स्टेट के नए? बिल्कुल सही स्टूडेंट्स, आप लोगों ने अटेम्प्ट करना शुरू कर दिया, बिल्कुल सही आंसर आप अटेम्प्ट कर रहे हो, पी एस श्रीधरन पिल्लाई। तो आप देख सकते हैं न्यूज़ आर्टिकल जिसमें गोवा के जो सीएम है प्रमोद सावंत, ठीक है, गोवा के सीएम है प्रमोद सावंत, वो बता रहे थे कि जू जुलाई मिड तक जो पी एस श्रीधरन पिल्लाई है वो ज्वाइन कर लेंगे as the governor of the state of Goa, ठीक है। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने इलेवेंथ क्वेश्चन में। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है हमारा सोशल स्टडीज का। इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्वेश्चन जो हमारी सीरीज का इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्वेश्चन होगा ना, देखो स्टूडेंट्स हम करते क्या फोर्टीन क्वेश्चन की सीरीज बनाते हैं। इसके आज जैसे हम टोटल छः पार्ट करेंगे, मतलब फोर्टीन क्वेश्चन को छः अलग अलग तरह से करेंगे, ठीक है। तो हर बार इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्वेश्चन होता है सोशल स्टडीज का। सोशल स्टडीज का जो क्वेश्चन होता है वो किसी भी फील्ड से हो सकता है, साइंस से, हिस्ट्री से, पॉलिटिक्स से, ठीक है, बहुत सारी फील्ड में यहाँ पर कवर करता हूँ। आज का क्वेश्चन आप कुछ हद तक केमिस्ट्री से जोड़ सकते हो। क्वेश्चन है कि पीरियोडिक टेबल में हाईएस्ट एटॉमिक नंबर और हाईएस्ट एटॉमिक मास अभी तक के हिसाब से किस एलिमेंट्स का। मैंने ये क्यों बोला अभी तक के हिसाब से, क्योंकि हो सकता है एक ज़्यादा एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मास वाला हमको एलिमेंट मिल जाए, पर अब तक हमने उसको डिस्कवर ही नहीं किया। तो किसका हाईएस्ट एटॉमिक मास है, हाईएस्ट एटॉमिक नंबर है? ऑगेसिनॉन, लिवरोनियम, टेलरेनियम, रेनियम। तो जितना मैं देख रहा हूँ आप लोग अटेम्प्ट कर रहे हो ऑप्शन नंबर ए, काफ़ी सारे लोग ऑप्शन नंबर ए अटेम्प्ट करें जो कि बिल्कुल सही आंसर है। ऑर्गेनिसॉन, ठीक है, ऑर्गेनिसॉन असल में वो एलिमेंट है हमारी कंट्री, हमारे पीरियोडिक टेबल के अंदर जिसका एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मास सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तो oganesson has the highest atomic number and highest atomic mass of all known elements. Known elements अब तक जितने हमने ढूंढे, हो सकता है इससे ज़्यादा एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मास वाला कोई एलिमेंट हमको मिल जाए, रेडियो एक्टिव भी हो सकता है, ठीक है। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने ट्वेल्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है सोशल स्टडीज का, अच्छा क्वेश्चन है। दिए गए ऑप्शन में से founding father of Bengaluru, Bengaluru city के फाउंडिंग फादर किनको बुलाया जाता है? बेंगलुरु जो कि कैपिटल है कर्नाटका की, हमारी कंट्री की इलेक्ट्रॉनिक हब, एक बहुत बड़ा IT hub और स्टार्टअप कैपिटल तो है ही बेंगलुरु हमारी कंट्री का। फाउंडिंग फादर ऑफ बेंगलुरु किसको बुलाया जाता है? अगर आपको बेंगलुरु इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम पता है तो आप बहुत आसानी से अटेम्प्ट कर सकते हो। हैदर अली, नदा प्रभु कैंपगौड़ा, कृष्णा देवन आर्या, कृष्णा राज वडियर, किस इनमें से किनको बुलाया जाता है फाउंडिंग फादर ऑफ बेंगलुरु?
बिल्कुल सही स्टूडेंट्स, तो आप लोगों को बिल्कुल अच्छे से आता है कि नदा प्रभु केम्पेगौड़ा को बुलाया जाता है as the founding father of Bengaluru. Bengaluru international airport भी असल में इनके नाम पर ही है, केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट ही है उसका नाम, ठीक है। तो थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ। असल में जो केम्पेगौड़ा वन थे ना, इन्होंने 1537 में पहली बार बैंगलोर, जो पुराना नाम था बेंगलुरु का, पहली बार बैंगलोर को फोर्टिफाई करना शुरू किया था बाहर के अटैक से, ठीक है। तो इनको बुलाया जाता है फाउंडिंग फादर ऑफ बेंगलुरु। चलते हैं स्टूडेंट्स हमने थर्टींथ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है फाइनेंस और बैंकिंग का, ठीक है। तो स्टूडेंट्स जो 14 क्वेश्चन की सीरीज है ना, इसको मैं चार पार्ट में कवर करता हूँ, static, current affairs, social studies और फाइनेंस और बैंकिंग, ताकि आपके ऑलमोस्ट हर सेक्टर जहाँ से आप क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो सारे सेक्टर्स कवर किए जा सके। क्वेश्चन है वो कौन सा बैंक है जिसने लॉन्च कर दिया घर घर राशन प्रोग्राम। ये एक एम्प्लॉयज़ लेड इनिशिएटिव है, मतलब बैंक्स के जो एम्प्लॉयज़ हैं मेजरली उनका इनिशिएटिव है। इसमें मदद की जाएगी बैंक्स के उन कस्टमर्स को जिनकी वैसे ही इनकम कम थी और कोविड की वजह से अब उन पर इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा खराब पड़ा है। क्या ये लॉन्च किया है बंधन बैंक ने, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने, इंडसइंड बैंक ने या एक्सिस बैंक ने? कोशिश करो। Which bank has launched the Ghar Ghar Ration Program and employee-led initiative for its low-income customers affected by COVID-19? Students बिल्कुल ही जो सही आंसर है वो है option number B, IDFC first bank. आपको दिखा देता हूँ मैं एक छोटा सा न्यूज़ आर्टिकल भी। तो IDFC first bank launches customers COVID relief Ghar Ghar ration programme. चलते हैं स्टूडेंट्स हमारे पहले पार्ट के आखिरी क्वेश्चन पे। तो पहला पार्ट हमारा यहाँ पर हो रहा है खत्म, इसके बाद अभी और पांच पार्ट्स पड़े हैं, टोटल छह पार्ट्स में पूरे हफ्ते को हमको रिवाइज करना है। 14 क्वेश्चन है फाइनेंस और बैंकिंग का आप लोगों के सामने। वो कौन सा बैंक है जिसने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन कर ली है इंडियन आर्मी के साथ? ये जो बैंक है जिसने इंडियन आर्मी के साथ एक एमओयू साइन किया, ये ऑफर करेंगे defence service salary package under the power salute initiative. किस बैंक की बात की जा रही है? HDFC bank, Kotak Mahindra bank, Yes bank या फिर एक्सिस बैंक? कोशिश करो। तो स्टूडेंट्स इसका जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो है option number D, Axis bank, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ news article. Axis bank inks, inks मतलब साइन करना, memorandum of understanding with Indian army to offer service salary package. इसके साथ स्टूडेंट्स हमारा पार्ट वन हुआ यहाँ पर खत्म। शुरू करते हैं अपने पार्ट टू को। पार्ट टू का पहला क्वेश्चन स्टैटिक, ठीक है। तो हर पार्ट में ऐसे होगा, फोर्टीन क्वेश्चंस, दो स्टैटिक अफेयर्स के, आठ Current Affairs के, दो सोशल स्टडीज़ के और दो फाइनेंस और बैंकिंग, ठीक है। स्टूडेंट्स मैं ना डेली Current Affairs की क्लास भी लेता हूँ रोज़ सुबह दस से ग्यारह। जो हमारा बैंक चैनल का नाम है वो है bank ladder. Bank ladder YouTube channel पे डेली Current Affairs की क्लास भी लेता हूँ। उसमें मैं सिर्फ क्वेश्चन नहीं कराता, फोर्टीन क्वेश्चन तो हम रोज़ करते ही करते हैं। उसके अलावा ना मैं पांच न्यूज़ भी रोज़ कराता हूँ। न्यूज़ ऐसे टॉपिक्स होते हैं जिनको सिर्फ क्वेश्चन में नहीं समझाया जा सकता, उसको थोड़ा एडिशनल समझाना जरूरी होता है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो गए तो आप इस क्लास को एक बार जरूर अटेंड करके देखना। आज संडे ये क्लास नहीं थी, मंडे टू सैटरडे क्लास रोज़ रखी जाती है, ठीक है स्टूडेंट्स। पहला क्वेश्चन, एक कंट्री है इसका नाम है सिएरा लियोना, इसकी असल में कैपिटल क्या है? What is the capital of Sierra Leone? Sana, Mogadishu, Abuja या फ्री टाउन? कोशिश करो क्या कैपिटल है सिएरा लियोना की, देख लेते हैं इसका सही आंसर क्या है। स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है फ्री टाउन।
इस कंट्री की कैपिटल है फ्री टाउन, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सेरा लोना ये एक वेस्ट अफ्रीकन कंट्री है, कैपिटल है इसकी फ्री टाउन। बाकी हमारे प्रेसिडेंट ये सब इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आप देखो ये छोटी सी यहाँ पर कंट्री है, इस रीजन को बोलते हैं वेस्ट अफ्रीका, यहाँ पर आपको मिलेगी सेरा लोन, ठीक है। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने सेकंड क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी, अच्छा क्वेश्चन है। अभी अहमद अली जिनका पिक्चर में देख पा रहे हो, इन्होंने नोबेल पीस प्राइज जीता 2019 में। ये करंट प्राइम मिनिस्टर है किस कंट्री के? Nigeria, Ethiopia, Uganda, Tanzania. Abiy Ahmed Ali जिनको आप पिक्चर में देख पा रहे हो, इन्होंने नोबेल पीस प्राइज जीता था 2019 में। ये इस टाइम पे किस कंट्री के प्राइम मिनिस्टर हैं? Nigeria, Ethiopia, Uganda, Tanzania. तो बिल्कुल से आप लोग बता रहे हो स्टूडेंट्स, इसका बिल्कुल ही सही आंसर है option number B, Ethiopia. Ethiopia इस क्वेश्चन का स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है। मोगादिशु किस कंट्री कैपिटल है ये भी आपको आने वाले क्वेश्चन में पता लग जाए, ठीक है। बिल्कुल सही स्टूडेंट्स। अब आपको एक चीज़ बताता हूँ, देखो 2019 में ना अभी अहमद अली ने असल में जीता नोबेल पीस प्राइज। क्यों जीता मैं आपको ना पिछले मैप पे दिखाता हूँ। हाँ ये बहुत अच्छा मैप है, देखो ये रही इथोपिया, ये एक छोटी सी कंट्री है, इसका नाम है इरिट्रिया। इथोपिया और इरिट्रिया के बॉर्डर इश्यूज चलते हैं, जैसे इंडिया और पाकिस्तान के चलते हैं। तो अभी अहमद अली ने बॉर्डर इश्यूज काफ़ी हद तक सुलझाए, तो इनको नोबेल पीस प्राइज मिला 2019 में। पर 2020 के अंत में क्या हुआ, यहाँ पर इथोपिया में एक सिविल वॉर शुरू शुरू करनी पड़ गई अभी अहमद अली को। क्यों सिविल वॉर शुरू करनी पड़ी? इथोपिया में एक जगह है उसका नाम है टिग्रे, टिग्रे रीजन। आप ऐसा मान लो जैसे इंडिया में यूपी की सरकार सेंटर से लड़ने लग जाए, इसी तरह से इथोपिया में जो टिग्रे एक लोकल स्टेट या बोलो या प्रोविंस बोलो, वहाँ की सरकार ने सेंटर से लड़ना शुरू कर दिया, एक बहुत बड़ी लड़ाई शुरू हो गई और काफ़ी सारे लोग यहाँ पर मारे भी गए, ठीक है। तो किस तरह से वर्ल्ड पॉलिटिक्स काम करती है कि एक साल इनको नोबेल पीस प्राइज मिला, अगले साल इनको एक वॉर शुरू करनी पड़ गई, ठीक है स्टूडेंट्स। आगे चलते हैं, तो देख लेते हैं अभी अहमद अली के बारे में। तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इथोपिया है और हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट कुछ नहीं। हाँ इनको एक बहुत इंपॉर्टेंट अवार्ड मिला है नोबेल पीस प्राइज, ठीक है। आगे चलते हैं, थर्ड क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का आप लोगों के सामने। क्वेश्चन है इंडिया का पहला private liquefied natural gas facility, ठीक है, हमारी कंट्री की पहली एलएनजी फैसिलिटी प्लांट इनॉग्रेट किया गया है रिसेंटली किस शहर में? नागपुर, पुणे, देहरादून, अहमदाबाद। हमारी कंट्री के road transport minister Nitin Gadkari ने असल में इनॉग्रेट किया था इस प्लांट को। कहाँ इसको इनॉग्रेट किया गया? नागपुर, पुणे, देहरादून, अहमदाबाद। आप कोशिश करो, फिर मैं आपको थोड़ा समझाता हूँ ये एलएनजी सीएनजी में फ़र्क क्या होता है, ठीक है। तो मैं देख रहा हूँ बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर अटेम्प्ट करना शुरू कर दिया, आप लोग सब बिल्कुल सही बता रहे हो इसका answer option number A, Nagpur, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सिटी है महाराष्ट्र में, ठीक है। आपको न्यूज आर्टिकल दिखा देता हूँ। Nitin Gadkari inaugurates India first private LNG facility plant at Nagpur. मैं आपको सुनो समझाता हूँ, देखो एलएनजी होता है लिक्विफाइड नेचुरल गैस, सीएनजी होता है कंप्रेस नेचुरल गैस। इसमें फर्क क्या होता है?
नेचुरल गैस के सबसे बड़े रिजर्व्स दुनिया में है रशिया के पास, और और भी बहुत सारी कंट्रीज के पास नेचुरल गैस के रिजर्व है, सबसे बड़े रशिया के पास है। इंडिया के पास ज़्यादा रिजर्व नहीं है तो हमको मंगानी पड़ती है। अगर हम जब नेचुरल गैस बाहर से मंगवा रहे हैं तो जब उसको पंप आउट किया जाता है, ज़मीन से निकाला जाता है, तो वो गैस स्टेट में होती है, गैसियस स्टेट में। अगर हम गैसियस स्टेट में ही उसको मंगाएंगे बड़े बड़े शिप्स में तो क्वांटिटी कम आएगी। फिर हम क्या करते हैं, जहाँ से मंगानी होती है वहाँ पर पहले इस गैस को लिक्विफाई किया जाता है, गैस को लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है, ठीक है, वो होती है एलएनजी। अगर आपने इसको लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया तो अब ज़्यादा क्वांटिटी अब हमारी कंट्री में आ सकती है। जब ये एक बार हमारी कंट्री के पोर्ट्स पर आ गई, आप इसको फिर से लिक्विड से फिर से सीएनजी में कन्वर्ट करते हैं, फिर से गैसियस फॉर्म में, क्योंकि जब इसको पाइपों में भेजना होता है, हाई प्रेशर पाइप्स में, तो वहाँ लिक्विड से अच्छा गैस ट्रेवल करती है, ठीक है। तो अगर आप जो नेचुरल गैस है उसको लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट करते हो तो वो क्वांटिटी ज़्यादा स्टोर की जा सकती है, पर उसको पाइप्स में ट्रांसफर करने के लिए उसको वापस से गैसियस फॉर्म में डालना ही पड़ता है, ठीक है। I hope students ये आपको जो चीज़ है समझ में आ चुकी है। चलते हैं हम अपने फोर्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है Current Affairs कैटेगरी आप लोगों के सामने, कौन किसने जीता है 2021 का Wimbledon women single title in tennis. ये उनकी मैंने एक पिक्चर भी लगाई है स्टूडेंट्स, आपको एग्जाम में पिक्चर नहीं मिलती, हमारे पास ऑप्शन होती है तो हम लगा देते हैं थोड़ा आपको और थोड़ा एडिशनल दिखाने के लिए, इन्फॉर्मेशन देने के लिए, पर आपको ये बिना पिक्चर के भी करना बिल्कुल आना चाहिए। Name the winner of 2021 Wimbledon women single title in tennis, Sofia Kenin, Ashleigh Barty, Simona Halep या फिर कैरोलिना प्लिस्कोवा। किसने जीता है 2021 का Wimbledon women single title in tennis? तो जितना मैं देख रहा हूँ बिल्कुल सबने आपने बिल्कुल सही अटेम्प्ट कर दिया है, बिल्कुल ही सही आंसर है ऑप्शन में बी एशगले बार्टे। ये असल में आते हैं ऑस्ट्रेलिया से। अब मैं स्टूडेंट्स आपको एक और चीज़ बताता हूँ। देखो लॉन टेनिस जो है ना, लॉन टेनिस इवेंट की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, खासकर एग्जामिनर्स की नज़र में, ठीक है। लॉन टेनिस को अच्छी इंपॉर्टेंस मिलती है। तो ये जो लॉन टेनिस है ना, इसमें चार इवेंट्स होते हैं, उनको बोलते हैं चार ग्रैंड स्लैम्स, मतलब हर साल चार इवेंट्स होते हैं, उनको बोलते हैं ग्रैंड स्लैम। एक होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, एक होता है यूएस ओपन, एक होता है फ्रेंच ओपन और एक होता है विंबलडन। मान लो एक प्लेयर ने पहले साल अपने जब खेलना शुरू किया उसने ऑस्ट्रेलियन ओपन जीत लिया, तो बोला जाएगा ये one time grand slam winner है। अगले साल उसने यूएस ओपन जीत लिया, बोला जाएगा ये two time grand slam winner है। उसके अगले साल उसने ऑस्ट्रेलियन ओपन भी जीत लिया, यूएस ओपन भी बोल दिया, तो बोला जाएगा ये four time grand slam winner, ठीक है। तो इसी तरह से बुलाया जाता है, जैसे राफेल नडाल एक twenty twenty one time grand slam winner है, ठीक है। तो ये चार इवेंट सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं, ग्रैंड स्लैम्स आपको पता होने चाहिए, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है हमारा Current Affairs कैटेगरी का। अभी हाल ही के दिनों में recently world population day celebrate किया गया था। आपसे पूछा रहा है वर्ल्ड पॉपुलेशन डे हर साल किस दिन होता है? Eleventh July, tenth July, twelfth of July या फिर नाइन्थ ऑफ जुलाई। कोशिश करो, which day is observed as the world population day every year. Students आपको पता होगा हमारी कंट्री में अगर पॉपुलेशन वर्ड देखें तो एक सबसे पहले बात आती है यूपी में जो एक ड्राफ्ट एक ड्राफ्ट अनाउंस किया गया है कि यूपी अपनी पॉपुलेशन कंट्रोल करने के लिए एक बिल लेके आएगा। मैं उसको ड्राफ्ट के बोल रहा हूँ क्योंकि अभी वो फाइनलाइज नहीं हुआ, अभी उसमें चेंजेस किए जा सकते हैं। जब वो फाइनलाइज हो जाएगा फिर वो बन जाएगा एक बिल, बिल के बाद उसको जब लेजिस्लेटिव असेंबली से पास करा लिया जाएगा फिर वो बन जाएगा एक एक्ट, ठीक है। तो अभी तो वह ड्राफ्ट ही है। तो यूपी कोशिश कर रहा है अपनी पॉपुलेशन कंट्रोल करने की, क्योंकि यूपी सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड स्टेट है हमारी कंट्री की। रही बात वर्ल्ड पॉपुलेशन डे की, तो आप लोग बिल्कुल सही बता रहे हो स्टूडेंट्स, का बिल्कुल सही आंसर है option number A, eleventh of July, ग्यारह जुलाई, ठीक है। तो इलेवेंथ ऑफ जुलाई को होता है वर्ल्ड पॉपुलेशन डे। इसके पीछे एक रीजन मैं आपको बताता हूँ, इंपॉर्टेंस क्या है। इलेवेंथ ऑफ जुलाई साल था, जितना मुझे याद आ रहा है 1987, पहली बार प्लैनेट अर्थ की पॉपुलेशन पहुंची थी पाँच बिलियन। पाँच बिलियन होता है स्टूडेंट्स पाँच सौ करोड़, ठीक है। अब प्लैनेट अर्थ की पॉपुलेशन कितनी है? सेवन पॉइंट सेवन बिलियन, सात पॉइंट सात बिलियन, मतलब सात सौ सत्तर करोड़। आपको ना स्टूडेंट्स ये चीज़ आनी चाहिए, वन मिलियन और वन बिलियन कितना होता है, मैं आपको अभी समझा देता हूँ। देखो, अगर आपको पता है वन मिलियन आपने समझ लिया कितना, तो वन मिलियन, बिलियन, ट्रिलियन सब निकाल लो। आपने याद रख लेना वन मिलियन होता है दस लाख, टेन लाख होता है वन मिलियन। अब हमारे यहाँ पर जब लाख से करोड़ में जाते हैं, या फिर सॉरी, हमारे यहाँ जब हज़ार से लाख में आते हैं, लाख से करोड़ में जाते हैं, हम दो जीरो ऐड करते हैं, ठीक है। मतलब हम सौ लाख नहीं बोलते, हम एक करोड़ बोलते हैं। मिलियन, बिलियन, ट्रिलियन में आपको तीन जीरो ऐड करने हैं। अगर आपको पता लग गया एक मिलियन दस लाख है, एक बिलियन कितना होगा, दस लाख में तीन जीरो ऐड करो, दस लाख में एक जीरो ऐड किया एक करोड़, दूसरा जीरो ऐड किया दो दस करोड़, तीसरा जीरो ऐड किया सौ करोड़। अगर एक मिलियन दस लाख है तो एक बिलियन कितना हुआ, ये हुआ सौ करोड़। अब अगर आपको एक ट्रिलियन पे जाना है तो एक ट्रिलियन कैसे करोगे, सौ करोड़ में और तीन जीरो ऐड किया, एक जीरो ऐड किया हज़ार करोड़, एक और जीरो ऐड किया दस हज़ार करोड़, एक और जीरो ऐड किया एक लाख करोड़। इस तरह से आप हमेशा वन मिलियन, बिलियन, ट्रिलियन याद रख सकते हो। पर अगर बोल दिया गया वन मिलियन डॉलर्स, तो फिर आपने क्या करना है, पहले आपने देखना है वन मिलियन डॉलर होता है दस लाख डॉलर, और फिर देख लेना डॉलर और रुपी का कन्वर्जन रेट कितना है, वो सेवेंटी टू थ्री के आसपास चलता है, उससे मल्टीप्लाई करके आप समझ पाओगे कि कितने रुपए की बात की जाए, ठीक है। आई होप स्टूडेंट्स आपको ये चीज़ समझ में आ चुकी है। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है डॉक्टर वी के वरियर, जिनको यहाँ दिखाया जा रहा है इमेज में, रिसेंटली इनकी डेथ होगी एट द एज ऑफ हंड्रेड। ये एक वेटरन है, मतलब किसी एक फील्ड में इन्होंने बहुत काम किया, बहुत इनको एक्सपीरियंस था। किस फील्ड में? क्या ये एक एग्रीकल्चर साइंटिस्ट थे, एक इकोनॉमिस्ट थे, एक एस्ट्रोलॉजर थे, या फिर एक आयुर्वेदा प्रैक्टिशनर थे? Doctor P K Warrier who has passed away at the age of hundred recently was a veteran. किस फील्ड के? कोशिश करो, ये असल में किस फील्ड से जुड़े हुए हैं, एग्रीकल्चर साइंटिस्ट, इकोनॉमिस्ट, एस्ट्रोलॉजर या फिर आयुर्वेदा प्रैक्टिशनर? बिल्कुल से आप लोग बता रहे हो, ये एक आयुर्वेदा प्रैक्टिशनर थे। इन्होंने आयुर्वेदा को हमारी कंट्री में बहुत प्रमोट किया, तो इनकी डेथ पे हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट सबने इनकी डेथ को कंडोल किया। बताया गया कि कैसे इन्होंने अपनी पूरी लाइफ में आयुर्वेदा को बहुत ज़्यादा प्रमोट भी किया और बहुत बड़े बड़े लोगों का इन्होंने आयुर्वेदा से इलाज भी किया, ठीक है। आगे चलते हैं। <clears throat> बहुत अच्छे स्टूडेंट्स क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी आप लोगों के सामने।
वर्ल्ड मलाला डे जो कि यूनाइटेड नेशंस ने डेजिग्नेट किया है, वो कब सेलिब्रेट किया जाता है या फिर कब ऑब्जर्व करते हैं world Malala day? Eleventh of July, twelfth of July, twelfth of July या फिर नाइन्थ ऑफ जुलाई। कब होता है वर्ल्ड मलाला डे? मैं आपको थोड़ा इनके बारे में बताता हूँ। इनका नाम है मलाला यूसुफज़ई। इनके बारे में भी आपको थोड़ा बताता हूँ, कोशिश करो। वर्ल्ड मलाला डे होता कब है? तो बिल्कुल से आप लोग बता रहे हो ट्वेल्थ ऑफ जुलाई, बारह जुलाई को होता है वर्ल्ड मलाला डे। तो स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं ये है मलाला यूसुफज़ई, एक पाकिस्तान के चाइल्ड और वुमेन एक्टिविस्ट। इनका जन्मदिन होता है बारह जुलाई को, इस वजह से हर साल हम लोग वर्ल्ड मलाला डे ऑब्जर्व करते हैं बारह जुलाई को। अब जो मलाला यूसुफज़ई है ना, जो पाकिस्तानी एक्टिविस्ट हैं, ये पाकिस्तान में इन्होंने शुरू किया था चाइल्ड और वुमेन एक्टिविस्ट के लिए, ठीक है, उनके राइट्स के लिए बात करनी शुरू कर थी और इन पे एक बार तालिबान अटैक भी कर चुका है, ठीक है। और आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताता हूँ, ये यंगेस्ट नोबेल प्राइज विनर भी हैं मलाला यूसुफज़ई, ठीक है। और इनको कौन सा प्राइज मिला था? Nobel peace prize. इन्होंने अपना नोबेल पीस प्राइज जो था वो शेयर किया था एक इंडियन के साथ, उनका नाम था कैलाश सत्यार्थी। तो दो लोगों ने शेयर किया था नोबेल पीस प्राइज को। एक आपको आखिरी फैक्ट बताता हूँ, जो नोबेल प्राइजेज होते हैं ना, आपसे पूछा जा सकता है एक नोबेल प्राइज मैक्सिमम से मैक्सिमम कितने लोगों में शेयर किया जा सकता है। एक नोबेल प्राइज मैक्सिमम मैक्सिमम तीन लोगों में ही शेयर किया जा सकता है। अगर आपको तीन से ज़्यादा को देना तो आप उस ऑर्गेनाइजेशन को दे दो जिसके लिए वो काम कर रहे हैं, पर अगर लोगों में शेयर करना है सिर्फ तीन, ठीक है। I hope आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ चुकी है, ठीक है स्टूडेंट्स। चलते हैं हम अपने एट्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है फुटबॉल के एक बहुत बड़े इवेंट से रिलेटेड, दो हज़ार इक्कीस में कोपा अमेरिका टाइटल किसने जीत लिया? अर्जेंटीना, ब्राजील, चिले, पैराग्वे। तो आप में से जो लोग भी स्पोर्ट्स फैन हैं बहुत अच्छे से उनको याद सर आता है। Which team has won the 2021 Copa America title? Argentina, Brazil, Chile या फिर पैराग्वे। कोशिश करो। बिल्कुल ही स्टूडेंट जो सही आंसर है इस क्वेश्चन का वो है ऑप्शन नंबर ए, अर्जेंटीना। बिल्कुल सही, अर्जेंटीना ने फाइनल्स में हरा दिया। देखो आप फाइनल स्कोर देख सकते हो, अर्जेंटीना वन ब्राजील जीरो। तो अर्जेंटीना ने फाइनल में हरा दिया ब्राजील को और जीत लिया कोपा अमेरिका, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट, तो मुझे ना आपसे चलो, क्योंकि ये सारी कंट्रीज जो कोपा अमेरिका में पार्टिसिपेट करी थी, मैक्सिमम कंट्रीज यहाँ पर साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट की थी, तो मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट की सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड कंट्री कौन सी है? साउथ अमेरिका में सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड कंट्री कौन सी है? कोशिश करो बताने की। तब तक मैं चलता हूँ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी स्टूडेंट्स आप लोगों के सामने कि Vinay Prakash grievance officer, recently Vinay Prakash को ग्रीवेंस ऑफिसर अपॉइंट किया गया है इंडिया के अंदर। किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने इनको अपॉइंट किया है एज देयर ग्रीवेंस ऑफिसर? ठीक है स्टूडेंट्स, तो मैंने आपसे जो क्वेश्चन पूछा था कि सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड कंट्री साउथ अमेरिका की कौन सी है, तो उसका सही आंसर है ब्राज़ील। बिल्कुल काफ़ी सारे लोगों ने बिल्कुल सही बताया, सियानी ने बिल्कुल सही बताया ब्राज़ील। कुछ इक्कीस करोड़, बीस इक्कीस करोड़ के आसपास की पॉपुलेशन है ब्राज़ील। तो कोविड के केसेस भी ब्राज़ील में बहुत ज़्यादा, ठीक है। ब्राज़ील की कैपिटल है ब्रासीलिया। बस नाम को थोड़ा आगे बढ़ा दो, इनकी कैपिटल है ब्रासीलिया। इनके प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट है जो भी सबसे इंपॉर्टेंट है, उनका नाम है जायर बाल्सोनारो, जो कि हमारी कंट्री की रिपब्लिक डे परेड में भी आए थे, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आपसे पूछा जा रहा है कि विनय प्रकाश जो कि ग्रीवेंस ऑफिसर अपॉइंट किए गए इंडिया के लिए, किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने इनको अपॉइंट किया है? इनको बिल्कुल से आप लोग बता रहे हैं, इनको अपॉइंट किया है ट्विटर। देखो स्टूडेंट्स, मैं आपको बताता हूँ, 2021 की फरवरी महीने में गवर्नमेंट ने नई IT guideline जारी कर दी। बड़े बड़े सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जिनके पास भी 50 लाख से ज़्यादा यूजर्स थे, उन सबको वो गाइडलाइंस को मानना था। उन गाइडलाइंस में बहुत सारी चीज़ों के बारे में बात की गई, जैसे मान लो मान लो कि कोई एक प्लेटफॉर्म है, उस पर एक ऐसी न्यूज़ फैल जाती है जो सोसाइटी के लिए गलत है, तो गवर्नमेंट ने बोला आपको हमको बताना पड़ेगा वो न्यूज़ शुरू किसने करी ताकि हम उसको पनिश कर सके। तो ये तो एक चीज़ होगी। फिर गवर्नमेंट ने बोला आप अपना नोडल ऑफिसर अपॉइंट करो, ठीक है, आप अपना ग्रीवेंस ऑफिसर अपॉइंट करो, अपना कम क, आ, अपने तीन तरह के officer, nodal officer, grievance officer और कंप्लायंस ऑफिसर आप अपने अपॉइंट करो, ये गवर्नमेंट ने बोला। और गवर्नमेंट ने बोला कि ये लोग ना हमको पता होना चाहिए कौन है, इंडिया में काम करने चाहिए ताकि जब भी कोई प्रॉब्लम आ सके हम इनको कॉन्टैक्ट कर सके, ठीक है। तो पहले तो ये जो कंपनी थी ये मानना नहीं चाहती थी, फिर गवर्नमेंट ने इनको बोला अगर आप नहीं मानते कोई बात नहीं, हम आपको बैन नहीं करेंगे, बस हम आपसे आपकी इम्यूनिटी छीन लेंगे। इम्यूनिटी क्या होता है मैं आपको अभी समझाता हूँ। देखो, अगर ट्विटर के ऊपर किसी ने एक ऐसी पोस्ट डाल दी जो कि कम्युनिटी के हिसाब से बहुत ख़राब है, सोसाइटी के हिसाब से, तो एक पर्सन ने डाल दी, उस पर्सन का नाम था एबीसी, इसने पोस्ट डाली, और एक और पर्सन उसका नाम है बीसीडी, उसको ये पोस्ट बहुत गलत लगी, तो बीसीडी ना ट्विटर पे केस नहीं कर सकता था, वो उसको एबीसी पे ही केस करना पड़ेगा क्योंकि एबीसी ने पोस्ट डाली। ट्विटर के ऊपर केस नहीं हो सकता क्योंकि ट्विटर को इम्यूनिटी मिली हुई है। ऐसी फेसबुक के पास, इंस्टाग्राम के पास, इनके सबके पास इम्यूनिटी होती है। पर जब इन्होंने बात मानने से मना कर दिया, गवर्नमेंट ने बोला हम आपकी इम्यूनिटी वापस लेंगे। मतलब अगर कोई पोस्ट ट्विटर पे आ गई जो कि गलत है तो लोग ट्विटर के ऊपर भी केस कर सकते हैं। ट्विटर के जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके पास इम्यूनिटी नहीं होगी, उनको भी कोर्ट में आना हो सकता है और हो सकता है उन पर सजा भी सुना दिया, ठीक है। उसके बाद धीरे धीरे इन सब कंपनी से गवर्नमेंट की जो बात थी, जो गाइडलाइंस, उनको मानना शुरू कर दिया। ट्विटर ने ग्रीवेंस ऑफिसर रिसेंटली अपॉइंट किया है विनय प्रकाश को। पहले इन्होंने एक और पर्सन को अपॉइंट किया था, पर वो इंडियन रेजिडेंट नहीं थे, सॉरी इंडियन रेजिडेंट नहीं, इंडिया में रहते नहीं थे। तो ज़रूरी है जो भी आपका ग्रीवेंस ऑफिसर हो, नोडल ऑफिसर हो, कंप्लायंस ऑफिसर हो, वो इंडिया में रहना ज़रूरी है, ठीक है। I hope students ये आपको हिमांशु बोले कि ग्रीवेंस ऑफिसर का मतलब क्या है। देखो ग्रीवेंस मतलब आपकी कोई कंप्लेंट, आपने कोई एक तरह से कुछ फरियाद आपकी, तो मान लो आपको ट्विटर में कुछ गलती लगती है तो आप इनको लिख सकते हो कि देखो ये चीज़ें मुझे ठीक नहीं लगी, इसको प्लीज़ चेंज करो, या फिर ये पोस्ट मुझे अच्छी लगी इसको चेंज करो। इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी आपको एक्नॉलेज करना कि हाँ मुझे आपकी कंप्लेंट मिल गई, अब हम इस पर काम करेंगे, ठीक है। ठीक है सुन, good afternoon everyone, good afternoon. चलते हैं अपने दसवें क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का, आपसे पूछा रहा है वो कौन से प्लेयर हैं जिन्होंने जीत लिया है 2021 का Wimbledon tennis men single title. तो 2021 का Wimbledon tennis men single title किसने जीता है? Daniil Medvedev, Matteo Berrettini, Stefanos Tsitsipas या फिर नोवाक जोकोविक। बिल्कुल ही आप लोगों को इस क्वेश्चन का सही आंसर आता है। जल्दी से कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। Which player has clinched the 2021 Wimbledon tennis men single title? बिल्कुल से आप लोग बता रहे हो, बिल्कुल ही सही आंसर है नोवाक जोकोविक। ठीक है स्टूडेंट्स, मुझे एक चीज़ बताओ, क्या नोवाक जोकोविक सर्बिया से या फिर ये साइबेरिया से?
ये आपका अगर एक डाउट था ना सर्बिया साइबेरिया का, ये आज मैं क्लियर कर दूंगा। क्या नोवाक जोकोविक सर्बिया से या साइबेरिया से? कोशिश करना लिख देना, या फिर इसको ए मान लेते, ए छोड़ो, इसको वन मान लेते, इसको टू मान लेते। अगर आपको लगता है सर्बिया से आप बोलो वन, अगर आपको लगता है साइबेरिया से आप बोलो टू, ठीक है। कोशिश करो, मैं आपको अभी बता देता हूँ कि इसमें फ़र्क क्या होता है सर्बिया और साइबेरिया, ठीक है। वन और टू से लिखो, मैं आपको अभी समझा देता हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हो Novak Djokovic wins Wimbledon men single title equals Federer and Nadal's all time grand slam record. तो ये तीन ना प्लेयर बड़े आप कह लो दिग्गज हैं, Federer, Roger Federer, Rafael Nadal और अब जो नोवाक जोकोविक, तो ये तीनों अब एक ही लेवल पे आ चुके हैं ग्रैंड स्लैम, ठीक है। बिल्कुल सर स्टूडेंट्स, आप लोगों को ये चीज़ बिल्कुल क्लियर है, सर्बिया से है ये। और जो साइबेरिया है, सर्बिया एक कंट्री है, साइबेरिया कंट्री नहीं है, साइबेरिया एक बहुत बड़ा रीजन है रशिया के अंदर, ठीक है। तो मैंने देखा है कई बार स्टूडेंट्स को इसमें डाउट होता है, तो I hope अब आपका डाउट क्लियर हो चुका है सर्बिया और साइबेरिया के बीच का, ठीक है स्टूडेंट्स। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, ग्यारहवां क्वेश्चन। क्वेश्चन है हमारा सोशल स्टडीज का, अच्छा क्वेश्चन है। पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट से रिलेटेड इनमें से कौन सी बात सही नहीं है? Which of the following characteristics is not related to parliamentary government? Resolution of lower house, lower house का होना, कलेक्टिव लाइबिलिटी मतलब काफी सारे लोगों के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी डिवाइड करना, leadership of the prime minister, prime minister के पास लीडरशिप होना, या फिर सिंगल एग्जीक्यूटिव, एक ही इंसान को सारी पावर दे देना। इसमें से क्या चीज पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट से मिलती नहीं है? Not a characteristic of parliamentary government आपको बताना है। Resolution of the lower house, collective liability, leadership of the prime minister या फिर सिंगल एग्जीक्यूटिव। कोशिश करो। बिल्कुल निरंजन आपका कमेंट बिल्कुल जा रहा है, बिल्कुल सही स्टूडेंट्स, तो आप लोगों ने बिल्कुल सही अटेम्प्ट करना शुरू कर दिया है। सिंगल एग्जीक्यूटिव, असल में सिंगल एग्जीक्यूटिव पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट में नहीं होता। सिंगल एग्जीक्यूटिव तो क्या हो जाएगा, ये तो डिक्टेटरशिप हो जाएगी। पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट में डिक्टेटरशिप नहीं होती, ठीक है। आपको थोड़ा समझाता हूँ ये एग्जीक्यूटिव होता है क्या है। जहां पर भी दुनिया में पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट है ना या फिर डेमोक्रेसी, वहां एक्सपेक्ट किया जाएगा तीन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। तो तीन फॉर्म कौन सी होती है? एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव, जुडिशरी। हमारी कंट्री में तीनों कैसे काम करते हैं आपको बताता हूँ। एग्जीक्यूटिव मतलब prime minister, president. Legislative, legislative का मतलब होता है पार्लियामेंट ऑफ इंडिया, और जुडिशरी को कह सकते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया। ये तीनों अलग अलग है, तीनों एक दूसरे के काम में दखल नहीं देते, पर मान लो अगर किसी से कोई भी गलती हो जाए, कुछ भी प्रॉब्लम हो जाए, तो फिर बाकी दो आते हैं उसको सॉल्व करने के लिए। जैसे हमारी कंट्री में लॉ बनाए जाते हैं पार्लियामेंट ऑफ इंडिया में, लॉ मेकिंग यहाँ की जाती है, उसको इंप्लीमेंट कराते हैं प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट, तो इसको इंप्लीमेंट कराने का काम है प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट का। पर अगर उसमें कुछ प्रॉब्लम है उसको ठीक करने का काम है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का। तो ऐसे काम करते हैं एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव और जुडिशरी, ठीक है, तीन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। सुमित, मेरा नाम है abhinav joshi. मैं स्टूडेंट्स डेली current affairs की क्लास रोज सुबह दस से ग्यारह लेता हूँ बैंक लैडर यूट्यूब चैनल पे, ठीक है। तो रोज़ की क्लास में हम फोर्टीन क्वेश्चंस और पाँच न्यूज़ करते हैं। आप लोग अगर इस क्लास को ज्वाइन करना चाहो बिल्कुल आप ज्वाइन कर सकते हो। मंडे टू सैटरडे क्लास को मैं रोज़ सुबह दस से ग्यारह रखता हूँ, ठीक है। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने बारहवें क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है सोशल स्टडीज़ का, कुछ हद तक पॉलिटी से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है।
फेडरल गवर्नमेंट, देखो जो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में सेंट्रल गवर्नमेंट है ना उनकी, उसको फेडरल गवर्नमेंट बुलाया जाता है। पर फेडरल गवर्नमेंट असल में एक टाइप ऑफ गवर्नमेंट होती है। आपसे पूछा जा रहा है दिए गए ऑप्शन में से फेडरल गवर्नमेंट से रिलेटेड कौन कौन सी बातें सही हैं, ठीक है। क्या फेडरल गवर्नमेंट में सारी पावर्स और फंक्शंस को सेंट्रल गवर्नमेंट और रीजनल गवर्नमेंट को दे दिया जाता है? क्या फेडरल गवर्नमेंट में सारी पावर्स को डिवाइड किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट में रीजनल गवर्नमेंट में? क्या ए और बी दोनों सही है या फिर ऑप्शन नंबर डी, इसमें से कुछ भी सही नहीं? कोशिश करो। इन दी फेडरल गवर्नमेंट क्या क्या चीज़ें सही है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स इसका जो ठीक है, ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसका जो बिल्कुल ही सही आंसर मैं आपको बताता हूँ, थोड़े आपके डाउट्स है वो भी मैं देख लेता हूँ। तो इसका बिल्कुल सही answer option B, all powers are divided into central government and regional government. अब रीजनल गवर्नमेंट इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि हमारे यहाँ इनको स्टेट गवर्नमेंट बोल देते हैं, कुछ कंट्रीज में प्रोविंस की गवर्नमेंट होती है, तो ऐसे नाम अलग अलग हो जाते हैं, ठीक है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट, और आगे हमारे यहाँ तो चलो और भी हम क्वासी फेडरल फॉलो करते हैं, हम और आगे जो है पावर्स उसको डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। लोकल गवर्नमेंट्स को भी देते हैं, फिर पंचायती राज सिस्टम को भी देते हैं। तो ये होता है असल में फेडरल सिस्टम जहाँ पावर को डिवाइड करते रहो, ठीक है। मैं देख रहा था लोअर हाउस, लोअर हाउस क्या होता है? ऐसे पार्लियामेंट ऑफ इंडिया में लोअर हाउस होता है लोकसभा और अपर हाउस होता है राज्यसभा। जैसा आपको पता है कुछ कुछ स्टेट्स में भी बाइकैमरल सिस्टम फॉलो किया जाता है। तो M L A legislative assembly होती है वहाँ पर लोअर हाउस, और लेजिस्लेटिव काउंसिल होता है अपर हाउस। ये सारी स्टेट्स में नहीं होता, कुछ छः आठ शायद आठ स्टेट्स होती हैं मेरे को जितना याद आ रहा है जहाँ पर ये चीज़ फॉलो की जाती है। बिल्कुल, तो और कौन को ठीक है आ, बिल्कुल S B I clerk mains के लिए आपको बहुत ज़्यादा यूजफुल रहेंगे Current Affairs, ठीक है। पूरे हफ्ते की आपकी रिवीजन हो जाएगी, ठीक है students. Alok, I am from Chandigarh, Chandigarh union territory जो कि आपको मिलेगी बिल्कुल पंजाब और हरियाणा के बीच में। चंडीगढ़ कैपिटल भी दोनों की है, पंजाब और हरियाणा की। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने थर्टींथ क्वेश्चन पे, फाइनेंस और बैंकिंग क्वेश्चन आप लोगों के सामने। एक टर्म होती है ईएमआई, जब भी कोई लोन लेता है तो फिर वो आपको सुनेगा कि वो बोलेगा ईएमआई देनी है, ये देना वो देना, ठीक है। ईएमआई की फुल फॉर्म क्या होती है? Easy monthly instalment, equal monthly instalment, equated monthly instalment, equated mortgage investment. कोशिश करो, एक्सपैंड द टर्म ईएमआई। बिल्कुल निचला सदन, हाँ सॉरी रवीना मैं भूल गया, हाँ छः स्टेट्स में बिल्कुल। तो स्टूडेंट्स ईएमआई जो होती है टर्म, इसका मतलब क्या होता है, क्या इसकी फुल फॉर्म होती है, ठीक है। तो इसका बिल्कुल ही जो सही आंसर है वो है इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट। कई जगह आप देखोगे एड्स में यूज किया था ईजी मंथली इंस्टॉलमेंट, ये गलत है, इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट सही फुल फॉर्म होती है ईएमआई की। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने फोर्टीन्थ क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है फाइनेंस और बैंकिंग का। क्वेश्चन है कि इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया जब इसकी नेशनलाइजेशन कर दी गई, ठीक है, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की जब नेशनलाइजेशन कर दी गई उसके बाद इसको किस नाम से जाना गया? Reserve Bank of India, State Bank of India, United Bank of India या फिर Indian Overseas Bank. The Imperial Bank of India after its nationalisation came to be known as Reserve Bank of India, State Bank of India, United Bank of India फिर इंडियन ओवरसीज बैंक। कोशिश करो। तो बहुत सारे लोगों ने बिल्कुल सही अटेम्प्ट करना शुरू कर दिया। इसका बिल्कुल सही आंसर है option B, State Bank of India. मैं आपको अच्छे से स्टूडेंट समझाता हूँ ये एसबीआई बना कैसे। देखो अगर आप देखो यहाँ पर नीचे इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया बना Bank of Calcutta, Bank of Bombay और बैंक ऑफ मद्रास को कंबाइन करके। इसको बनाया गया था इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया को 1921 में, 1921 में। 1921 से लेके 1955 तक इसने काम किया और उसके बाद जब इसकी फुल नेशनलाइजेशन होगी, इसको पूरा गवर्नमेंट ने अपने अंडर ले लिया, फिर ये बन गया स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो अगर आपसे पूछे कि क्या State Bank of India Bank of Calcutta, Bank of Bombay और बैंक ऑफ मद्रास से बना है, तो आप बोलोगे डायरेक्टली तो नहीं बना पर इनडायरेक्टली उन्हीं से बना, क्योंकि ये आगे जाके इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया में कन्वर्ट हुए, वो आगे जाके एसबीआई बना। ठीक है, ठीक है स्टूडेंट्स, चलते हैं हम अपने थर्ड पार्ट पे। थर्ड पार्ट का पहला क्वेश्चन है आप लोगों का स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का। यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड, जिसको यूनिसेफ भी बुला देते हैं, मैं आपको यूनिसेफ समझाता हूँ क्यों बुलाते हैं। इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है यूनिसेफ के? Geneva Switzerland, Paris France, London United Kingdom, New York United States. कोशिश करो। यूनिसेफ इसको इसलिए बुलाते हैं क्योंकि कॉमन तो हम इसको यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड बोलते हैं, पर इसकी एग्जैक्ट जो फुल फॉर्म है वो है United Nation International Children Emergency Fund. ये इसकी जो मतलब एक तरह से एग्जैक्ट जो फॉर्म है। ठीक है, ठीक है स्टूडेंट्स, कोशिश करो कि यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड के हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है? जिनेवा, पेरिस, लंदन या न्यूयॉर्क। तो बिल्कुल ही जो सही आंसर है, काफ़ी सारे लोगों ने बिल्कुल सही बताना शुरू कर दिया है। न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट्स में आपको हेडक्वार्टर्स मिल जाएंगे यूनिसेफ। तो आप देख सकते हो यूनिसेफ हेडक्वार्टर्स है न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट्स में और बनाया गया था इसको 1946 के अंदर। तो जो भी ऑर्गेनाइजेशन के आगे यूएन आ गया ना, तो मतलब यूएन रेटेड ऑर्गेनाइजेशन है। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। आगे चलते हैं, चलते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन पे। तो आप में से जो मोगादिशु पूछ रहा था, क्वेश्चन है स्टूडेंट स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का आप लोगों के सामने। मोगादिशु कैपिटल है दिए गए ऑप्शन में से किस कंट्री की? सोमालिया, नमीबिया, वेनेजुएला, तुनिसिया। कोशिश करो, Mogadishu is the capital of which country? Somalia, Namibia, Venezuela, Tunisia, किस कंट्री की कैपिटल है असल में मोगादिशु? तो <clears throat> कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। Mogadishu is the capital of which country? Students इसका जो बिल्कुल ही सही आंसर है मैं आपको अभी बता देता हूँ, सोमालिया। सोमालिया की कैपिटल है मोगादिशु। अब ऐसे तो समझ नहीं लगेगा तो हमको चलना पड़ेगा मैप पे। ये रहा अफ्रीका का मैप। ये जो रीजन है इसको बोलते हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका, और हॉर्न ऑफ अफ्रीका में ये जो आपको थोड़ा अलग कलर्ड एरिया दिख रहा है ये है सोमालिया। इसकी कैपिटल है मोगादिशु। इस रीजन में ना, पूरे रीजन में सोमाली पायरेट्स का बहुत प्रॉब्लम रहती है। ठीक है, सोमालिया कैपिटल है मोगादिशु, करेंसी है सोमाली शिलिंग और इसकी पॉपुलेशन कुछ डेढ़ करोड़ के आसपास है। ठीक है, ये कंट्री का नाम है सोमालिया। ठीक है, आई होप आपको आ गया मोगादिशु किस कंट्री कैपिटल है। चलते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है करंट अफेयर्स कैटेगरी का आप लोगों के सामने। आपको स्टूडेंट्स पता होगा इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, जो कि इंटरनेशनल गवर्निंग बॉडी है क्रिकेट की पूरी दुनिया में, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने 2021 में एक कंसेप्ट शुरू किया था। हर महीने ये player of the month female, player of the month male announce करते हैं। आपसे पूछा जा रहा है कौन से प्लेयर को ICC women player of the month for the month of June 2021 किसको अनाउंस किया है वुमेन्स कैटेगरी में। वुमेन कैटेगरी में आप बता दो, मेल मेन कैटेगरी में मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, Tammy Beaumont, Katherine Brunt, Danni Wyatt या फिर सोफी एल्सस्टोन। कोशिश करो किसको यहाँ पर दिया गया है ICC women player of the month. बिल्कुल से आप लोग बता रहे हो, option number D Sophie Ecclestone को बना दिया गया है, मतलब अवार्ड किया गया है women player of the month for the month of June 2021। तो सोफी एसलस्टन ने जीत लिया ICC player of the month award for the month of June 2021 women category में, और जो डेवन कॉनवे है, डेवन कॉनवे ने जीत लिया इसको मेन कैटेगरी में, ठीक है। I hope ये चीज़ आपको क्लियर हो चुकी है। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने फोर्थ क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है हमारा Current Affairs कैटेगरी का, अच्छा क्वेश्चन है। आपसे स्टूडेंट्स पूछा जा रहा है कि वो कौन सी स्टेट है जो होस्ट करेगी 2021 का खेलो इंडिया यूथ गेम्स। इसमें ना एक अपडेट भी है, वो भी मैं आपको भी बता देता हूँ। Which state will host the 2021 Khelo India Youth Games? Bihar, Madhya Pradesh, Haryana, Sikkim. कौन सी स्टेट होस्ट करने वाली है 2021 का खेलो इंडिया यूथ गेम्स? कोशिश करो। इसमें एक छोटा सा अपडेट भी है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। Hello Tushar, good afternoon, welcome, good afternoon everyone. ठीक है, तो बिल्कुल सही आप लोगों ने अटेम्प्ट करना शुरू कर दिया। हरियाणा स्टेट, हरियाणा होस्ट करेगी 2021 के खेलो इंडिया यूथ गेम्स। पर स्टूडेंट्स बात क्या है कि अब ये इस साल नहीं होंगे, अब ये होंगे अगले साल फरवरी 2022 में, क्योंकि इस साल के अंत में रखे जाने थे खेलो इंडिया यूथ गेम्स और तभी वेव थ्री आने के चांसेस है, कोविड की वेव थ्री, मतलब ऐसा नहीं कि आएगी आएगी, चांसेस है। अगर हम लोग कंट्री बहुत संभल के रहे और वैक्सीनेशन को पूरे ज़ोरों शोरों से चलाया जाए तो वेव थ्री हो सकता है आए और हमको पता भी ना चले, थोड़ा बहुत केसेस में इंक्रीज है हमको पता भी नहीं चले। पर अगर हमने वही गलतियां करी जो वेव टू से पहले करेंगे करी थी तो फिर ये भी बहुत ज़्यादा डेंजरस हो सकती है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आप लोग भी अपना ध्यान बिल्कुल रखा करो, अपने फैमिली को भी समझाते रहा करो। अगर आपकी बात नहीं कोई सुनता वो चलो उनकी मर्जी है, पर आप अपनी तरफ से ज़रूर समझा करो, ठीक है। स्टूडेंट्स मैं आपको बताता हूँ, खेलो इंडिया यूथ गेम्स पहली बार रखेंगे थे 2018 में, 19, 20 और इस साल 21 में, ठीक है। 2018 में पहली बार खेलो इंडिया यूथ गेम्स हुई दिल्ली में, फिर हुई है पुणे में, महाराष्ट्र में, फिर हुई गुवाहाटी में, और अब 2021 में होनी थी पंचकूला हरियाणा में, पर अभी इसको अगले साल के लिए शिफ्ट कर दिया जाएगा। बोला इसको 2021 ही जाएगा, ठीक है। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने अगले क्वेश्चन के ऊपर, ठीक है। आइस सैट टू, इस सैटेलाइट का नाम है आइस सैट टू। ये किस कंट्री की सैटेलाइट है? रिसेंटली बड़ी न्यूज़ में थी, USA, China, Germany, Israel. ICESat two is a satellite of which country? USA, China, Germany या इसराइल? कोशिश करो। आपसे एक और स्टूडेंट्स क्वेश्चन पूछ लेता हूँ कि जापान में, जापान की नेशनल स्पेस एजेंसी का नाम क्या है? जैसे हमारे यहाँ पर इसरो है, यूएसए में नासा है, जापान की नेशनल स्पेस एजेंसी का नाम भी किसी को पता है? वो भी आप मुझे ज़रूर बताना। इस क्वेश्चन का सही आंसर है आइस सैट टू असल में एक सैटेलाइट है यूएसए की। ये रिसेंटली न्यूज़ में क्यों थी? जो ये काम करती है उसकी वजह से बहुत न्यूज़ में थी। तो नासा ने जो सैटेलाइट को लॉन्च किया आई सैट टू, ये एक अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है। मतलब जो भी सैटेलाइट ऊपर जाकर प्लैनेट अर्थ को स्कैन कर रही है, फोटोज ले रही है, वो बन जाती है अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट, ठीक है। इसरो ने तो बड़ा ही आसान कर दिया। अब तो इसरो ने क्या बोल दिया कि जो अर्थ को ऑब्जर्व करने के लिए सैटेलाइट जाएगी हम उसको बोलेंगे ईओएस, बस नंबर चेंज होता रहेगा। जो ऊपर जाके कम्युनिकेशन सैटेलाइट बजेगी उसको हम बोलेंगे सीएमएस, ठीक है। तो बड़ा ही आसान कर दिया यहाँ पर इसरो ने कि हम सिंपली नॉमेनक्लेचर चेंज कर रहे हैं, ठीक है। तो मैंने आपसे एक और क्वेश्चन पूछा था कि जापान की नेशनल स्पेस एजेंसी का नाम क्या, बिल्कुल से आपने बता दिया जाक्सा।
और आइस सेट टू रिसेंटली न्यूज़ में क्यों थी? क्योंकि ना इसका काम है जो दुनिया भर के ग्लेशियर्स हैं उनकी आइस थिकनेस, जो आइस थिकनेस है उसको बताते हैं ना, इससे हमको ग्लोबल वार्मिंग के बारे में बड़ी इंफॉर्मेशन मिलती है, ठीक है। तो ये रीज़न था जिसकी वजह से सैटेलाइट बहुत न्यूज़ में थी। चलते हैं अपने छठवें क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है स्टूडेंट्स current affairs कैटेगरी आप लोगों के सामने। वो कौन सी स्टेट है जो शुरू करना चाहती है मथुरु कवंचम कैंपेन? इस कैंपेन के थ्रू ये जो स्टेट है ये अपने यहाँ पर प्रेग्नेंट वुमेन को वैक्सीनेट करना चाहते हैं। क्या ये कैंपेन शुरू करना चाहता है? तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, केरला। कोशिश करो। Which state plans to launch the Matru Kavacham campaign to vaccinate pregnant women? कोशिश करो स्टूडेंट्स, कौन सी स्टेट इस कैंपेन को शुरू करना चाहती है? बिल्कुल ही जो सही आंसर है मैं आपको बताता हूँ, option number D Kerala state. आपको दिखाता हूँ news article. Kerala to launch Matru Kavacham campaign to vaccinate pregnant women against COVID nineteen. देखो स्टूडेंट्स, मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ, क्या प्रेग्नेंट वुमेन को वैक्सीनेशन देनी चाहिए? देखो वहाँ ना रिस्क थोड़ा ज़्यादा है, पर अब अगर हमको इतना पता लग गया कि इतने लाखों करोड़ों लोगों को वैक्सीन दी जा चुकी है, बहुत ही ज़्यादा मिनिमम चांस है कोई साइड इफेक्ट का, तो अब हम ये रिस्क लेना शुरू कर सकते हैं। क्योंकि अगर वैक्सीन नहीं किया तो कोविड बड़ा रिस्क है, ठीक है, कोविड तो एक बड़ा रिस्क है, उससे बचाने के लिए छोटा रिस्क क्या लिया जा सकता है, ठीक है, बिल्कुल सही। स्टूडेंट्स चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है current affairs का आर्टिकल। देखो मैं आपको इस क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले एक चीज़ बताता हूँ। अगर हम लोग हमेशा बात करते हैं इंडिया ने ये मिसाइल टेस्ट करी, हमने ये मिसाइल की रेंज बढ़ा दी, सक्सेसफुल टेस्ट था, तो अगर सौ बार हमारा सक्सेसफुल टेस्ट है तो कभी एक या दो बार अनसक्सेसफुल भी हो जाता है टेस्ट, हमको उसके बारे में भी पता होना चाहिए। ये स्टूडेंट्स आप अपनी लाइफ में भी ज़रूर एक बार चीज़ देखना लगाकर, आपको सक्सेस कभी भी इतना नहीं सिखाएगी जितना आपको फेलियर सिखाएगा। फेलियर से लर्निंग बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। क्वेश्चन है which among the following missiles failed during testing on twelfth of July. बारह जुलाई को दिए गए ऑप्शन से कौन सी मिसाइल थी जो टेस्टिंग के दौरान फेल कर गई, वो ठीक से लॉन्च नहीं हो पाई? अग्नि, ब्रह्मोस, पृथ्वी, निर्भया। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेंड करने की। बिल्कुल स्टूडेंट जो सही आंसर है इस क्वेश्चन का वो है option B BrahMos. BrahMos missile system जो कि इंडिया और रशिया का एक जॉइंट वेंचर है ब्रह्मोस, ठीक है, इंडिया और रशिया का। और ब्रह्मोस का जो नाम है ब्रह्मोस, ये दो नदियों के नाम से बना है, ठीक है। यहाँ पर एक लाइन लगाता हूँ, ब्रह्म मतलब ब्रह्मपुत्रा नदी हमारी, मोस मतलब मुस्कावा नदी रशिया की, ठीक है। तो दोनों कंट्रीज ने मिलकर बनाया है ब्रह्मोस सिस्टम को। आपको एक न्यूज़ आर्टिकल भी दिखाता हूँ कि ये जो ठीक से काम नहीं कर पाई एक बार। BrahMos cruise missile fails to take off during test firing, DRDO to conduct analysis. ये स्टूडेंट से लिखा हुआ है ना क्रूज, मैं आपको समझाता हूँ होता है। देखो मिसाइल्स को दो कैटेगरी दी जाती है, क्रूज मिसाइल सिस्टम और बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम। मैं आपको मतलब समझाता हूँ। देखो आपको ना याद रखने के लिए आप एक टर्म, इसको समझने के लिए एक टर्म याद रख सकते हो, आईसीबीएम। आईसीबीएम दुनिया की सबसे दूर तक जाने वाली मिसाइल्स को बुलाते हैं, इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स। यहाँ पर यूज हो रहा है बैलिस्टिक, मतलब जो बैलिस्टिक मिसाइल्स है उनकी रेंज बहुत ज़्यादा होती है और वो हाइट बहुत ज़्यादा ले लेती है। जो क्रूज मिसाइल है उसकी रेंज कम होती है, वो हाइट भी ज़्यादा नहीं लेती, पर उनकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है। तो ब्रह्मोस एक क्रूज मिसाइल सिस्टम है, अग्नि फाइव एक बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम है, ठीक है। <clears throat> ठीक है स्टूडेंट्स, आगे चलते हैं, चलते हैं हम अपने एट्थ क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है आ, रचित मेरा नाम है अभिनव और ठीक है, आगे चलते हैं। एट्थ क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा Current Affairs कैटेगरी का, Which of the following football team has won the European Championship 2020? तो एक और फुटबॉल का बहुत बड़ा इवेंट आ गया। यूरोपियन चैंपियनशिप 2020 को जीतने वाली फुटबॉल टीम का नाम क्या है? Oman, Italy, Canada, England. आपने जरूर इसके बारे में सुना होगा, जल्दी से अटेम्प्ट कर दो किस टीम ने जीता है यूरोपियन चैंपियनशिप टाइटल 2020 को, रखा है इसको 2021 में, क्या बिल्कुल से आप लोगों ने बता दिया है। तो स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है ऑप्शन बी इटली। तो आप लोगों में से जो पूछने की किस टाइम चलेगी क्लास, देखो स्टूडेंट्स डेली Current Affairs की क्लास जो होती है ना वो मैं लेता हूँ मंडे टू सैटरडे रोज़ सुबह 10 से 11। चैनल का नाम है bank ladder, bank ladder YouTube channel, ठीक है। यहाँ पर मैं अभी के लिए शुरू कर रहा हूँ संडे की क्लास, अगले हफ्ते से मैं सैटरडे और संडे दोनों की क्लासेस शुरू करूँगा। सैटरडे को मैं एक अलग तरह की क्लास बनाता हूँ, उसको मैं बोलता हूँ 6 मंथ्स रिवीजन क्लास। उसमें मैं क्या करता हूँ, कोई एक टॉपिक लेता हूँ उसको पिछले 6 महीने के हिसाब से रिवाइज करता हूँ। जैसे स्पोर्ट्स क्या कुछ हुआ 6 महीने में, नेशनल क्या कुछ हुआ 6 महीने में, ठीक है। वो अगले हफ्ते से शुरू हो जाएगी सैटरडे के दिन, और ये वाली जो क्लास है ये तो संडे चलेगी, ठीक है। इस तरह से हम लोग यहाँ पे क्लासेस को रखा करेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो बिल्कुल सही आप लोग बता रहे हो, इटली इसका बिल्कुल सही आंसर है। तो ये चला था जो मैच था शूट आउट तक चला, ठीक है। शूट आउट में जाके फाइनली इटली ने इंग्लैंड को हरा के इस टाइटल को जीत लिया है, ठीक है। आगे चलते हैं स्टूडेंट्स, चलते हैं हम अपने चलते हैं हम अपने नाइन्थ क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है हमारा आ, अच्छा अंजलि बोले कैपिटल ऑफ इटली, बता दो अंजलि को कैपिटल ऑफ इटली क्या है? रोम, बिल्कुल सही, रोम, ठीक है स्टूडेंट्स। चलते हैं अपने नाइन्थ क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है Current Affairs कैटेगरी का, रेल कार्गो मूवमेंट इंडिया और किस कंट्री के बीच में बढ़ने वाली है? ऐसा क्या हुआ कि किसी एक कंट्री के साथ इंडिया की रेल कार्गो की मूवमेंट बढ़ने वाली है? मतलब रेल कार्गो होता है जब ट्रेन में आप बहुत सारा सामान लेके जाओ, गुड्स ट्रेन सिंपली बोल सकते हैं। क्या इंडिया और नेपाल के बीच में रेल कार्गो मूवमेंट बढ़ने वाली है? India Bangladesh, India Bhutan, India Myanmar. कोशिश करो, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बिल्कुल सही, रोम कैपिटल ऑफ इटली। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसका बिल्कुल जो सही आंसर है वो है option number A, Nepal. Hello gamer to be gamer, hello hi welcome. तो स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है नेपाल। वैसे तो ज़्यादातर ऐसे जो रेल के आ, हमारे जो प्रोजेक्ट्स होते हैं बांग्लादेश के साथ होते हैं, पर ये वाली जो न्यूज़ है, ये वाला क्वेश्चन का आंसर है नेपाल। हुआ क्या, देखो मैं आपको समझाता हूँ। अब अगर मैं इंडिया की कोस्ट लाइन ऐसे ड्रॉ करूँ इंडिया की, और ये श्रीलंका हो गया, ठीक है, और यहाँ पर हमारे इंपॉर्टेंट पोर्ट्स मुंबई आ गया, JNPT आ गया, कोची आ गया, ठीक है, विशाखापट्टनम, सारे इंपॉर्टेंट पोर्ट्स पोर्ट्स आ गए। अब नेपाल, जैसे यहाँ का अगर नेपाल है तो नेपाल एक लैंड लॉक कंट्री है, उसके पास कोई सी रूट नहीं है। <clears throat> जब नेपाल अपने इंपोर्ट्स कराता है, कुछ सामान मंगवाता है, तो दुनिया में कोई भी कंट्री जब इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करती है तो 95% सामान आता है शिप से, सिर्फ 5% के आसपास सामान एयर ट्रैवल से जाता है। मतलब नेपाल का बहुत सारा सामान शिप से आता है। अब वो किसको बोलेंगे? इंडिया को ही बोलेंगे, चाइना को बोलेंगे तो चाइना के पोर्ट्स तो बहुत दूर है, वहाँ से इतना लंबा रास्ता कवर करना होगा। तो इंडिया में जैसे कोलकाता के आसपास कहीं पर भी अपना सामान मंगा सकते हैं।
पोर्ट से सामान आ गया। अब यहाँ पर इंडियन रेलवेज ने क्या कर दिया, उन्होंने बोला है कि अगर नेपाल का कुछ सामान जैसे पोर्ट्स पे आया तो वहाँ से डायरेक्टली इंडियन रेलवेज नेपाल तक इस सामान को डिलीवर कर सकता है, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ, न्यूज़ आर्टिकल है, India Nepal rail cargo movement, operators can use Indian railways to carry Nepal bound containers. तो नेपाल के जो कंटेनर्स है जो पोर्ट पर आए हैं वो सीधे नेपाल तक भेजे जा सकते हैं इंडियन रेलवेज के थ्रू। इससे इंडियन रेलवेज को थोड़ा ज़्यादा रेवेन्यू भी मिलेगा, ये भी एक फ़ायदा है, ठीक है। बिल्कुल सही सुन, चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। दसवां क्वेश्चन है हमारा current affairs कैटेगरी आप लोगों के सामने। Which of the following state has launched a population policy that aims to incentivize couple who do not have more than two babies? दिए गए ऑप्शन से वो कौन सी स्टेट है जिसने एक पॉपुलेशन पॉलिसी अनाउंस कर दी है? इसके अंदर जिन कपल्स के जिन कपल्स के दो से ज़्यादा बच्चे नहीं हैं या एक या दो बच्चे, उनको इंसेंटिव्स दिए जाएंगे। आपको बिल्कुल पता है, केरला, झारखंड, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की, बिल्कुल आप लोगों को इस क्वेश्चन का सही आंसर आता है। हेलो अप्सरा, वेलकम. बिल्कुल सही answer students option number D, Uttar Pradesh. UP की सरकार अभी इस तरह का, देखो यूपी स्टेट लॉ कमीशन ने अभी तो अभी तो ऐसा एक ड्राफ्ट प्रपोज किया है। ये ड्राफ्ट में थोड़े बहुत चेंजेस करके इसको बिल बनाया जाएगा, फिर विधानसभा से पास कराया जाएगा और उसके बाद जाकर ये एक लॉ बनेगा, ठीक है। आई होप ये चीज़ आपको समझ में आ चुकी है। तो यूपी लॉन्चेस पॉपुलेशन पॉलिसी, ठीक है, और इसका मेन मोटिव क्या है, यूपी हमारी कंट्री की सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड स्टेट है, 21 करोड़ के आसपास तो इसकी पॉपुलेशन आज से ऑलमोस्ट 10 साल पहले थी, तो अभी हो गई होगी आराम से 22-23 करोड़ के आसपास। तो सोचो अगर यूपी अलग से एक स्टेट होता तो दुनिया की पांचवी मोस्ट पॉपुलेटेड स्टेट होना था, सॉरी कंट्री होना था, सॉरी सॉरी <clears throat> अगर यूपी अलग से कंट्री होता तो दुनिया की पांचवी मोस्ट पॉपुलेटेड कंट्री होना था। तो मतलब कि स्टेट के हिसाब से पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, इसको कंट्रोल करना जरूरी है, ठीक है। ये देखते हुए यूपी ने इस लॉ को लेकर आए। चलते हैं स्टूडेंट्स हम अपने, बिल्कुल तानिया आपको बिल्कुल मिलेगी बैंक लेटर में एसबीआई क्लर्क और मेंस की क्लासेस। चलते हैं अपने ग्यारहवें क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है सोशल स्टडीज का। स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन है सिंपल है पर अच्छा बहुत है, इसको आराम से अटेम्प्ट करना। क्वेश्चन है यूनियन बजट ऑफ इंडिया को प्रेजेंट करते हैं कौन, किस हाउस ऑफ पार्लियामेंट में? क्या finance minister of India present करते हैं लोकसभा में, prime minister of India present करते हैं राज्यसभा में, कैबिनेट सेक्रेटरी प्रेजेंट करते हैं पहले लोकसभा में फिर राज्यसभा में, या प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया एक जॉइंट सेशन बुला लेते हैं पार्लियामेंट का और वहां पर इसको प्रेजेंट करते हैं? अच्छा क्वेश्चन, कोशिश करो। Union budget of India is presented by whom and in which house, houses of the parliament. ठीक है, बिल्कुल से आप लोग अटेम्प्ट कर रहे हो। इसका स्टूडेंट्स बिल्कुल ही जो सही आंसर है वो है option number A. Option number A है फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ इंडिया लोकसभा में इसको प्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो अगर आपको कभी डाउट था कि असल में प्रेजेंट कहाँ होता है, ये लोकसभा में प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो आपको पता है हमारी कंट्री के पार्लियामेंट के मेजरली तीन सेशन आते हैं। पहला सेशन जो साल का होता है उसको बोलते हैं बजट सेशन, फिर आता है मानसून सेशन जो भी शुरू होने वाला है शायद नाइनटीन से शुरू होगा, और उसके बाद यहाँ पर कौन सा सेशन आता है, उसके बाद सेशन आता है उसको बोलते हैं स्टूडेंट्स यहाँ पर विंटर सेशन। तो मेजरली हमारी कंट्री के पार्लियामेंट इन तीन सेशन में ही काम करती है, ठीक है। तो चलते हैं अपने बारहवें क्वेश्चन पे। ये भी थोड़ा बजट से रिलेटेड है, क्वेश्चन है सोशल स्टडीज का, अच्छा क्वेश्चन है। आपसे पूछा रहा है वो उन फाइनेंस मिनिस्टर का नाम बताओ हमारी कंट्री के जिन्होंने सबसे ज़्यादा maximum number of times budget को प्रेजेंट किया। Who among the following presented union budget maximum number of times? P Chidambaram, R K Shanmukham Chetty, Pranab Mukherjee, Morarji Desai. Maximum number of times इनमें से किन्हों ने प्रेजेंट किया है हमारी कंट्री का फाइनेंस बजट? तो जितना मैं देख रहा हूँ काफ़ी सारे लोगों ने बिल्कुल ही सही बता दिया इस क्वेश्चन का आंसर। इसका स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मोरारजी देसाई। बिल्कुल सही, दस बार, बिल्कुल सही निरंजन। तो टेन टाइम्स हमारी कंट्री में मोरारजी देसाई ने प्रेजेंट किया है हमारी कंट्री का बजट, बिल्कुल सही। चलते हैं स्टूडेंट अपने थर्टीन क्वेश्चन पे, फाइनेंस और बैंकिंग का क्वेश्चन है। जून 2021 के हिसाब से हमारी कंट्री का रिटेल इन्फ्लेशन, महंगाई दर कितना था? 6.24%, 6.25%, 6.26%, 6.27%। तो बहुत ही कम डिफरेंस पे ऑप्शंस दिए गए हैं। स्टूडेंट्स मैं आपको ना एक चीज़ बताता हूँ, थोड़ा अलग है क्वेश्चन से। अगर ऐसा कोई नंबर लिखा गया ना फाइव डेसिमल फोर सेवन थ्री, तो आप इसको फाइव पॉइंट फोर सेवेंटी थ्री नहीं बोलोगे, आप इसको फाइव डेसिमल फोर सेवन थ्री ही बोलोगे। तो यहाँ ऐसे नहीं करते फोर सेवेंटी थ्री या सिक्स ट्वेंटी टू, नहीं, एक एक नंबर बोला जाता है, ठीक है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही स्टूडेंट्स। तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 6.26% रहा हमारी कंट्री का रिटेल इन्फ्लेशन जून 2021 में। आरबीआई का टारगेट होता है रिटेल इन्फ्लेशन रखा जाए चार परसेंट, पर आरबीआई यहाँ पर प्लस माइनस टू परसेंट लेके चलता है कि इतना तो ऊपर नीचे हो सकता है, मतलब दो से छः परसेंट की रेंज होगी। अभी भी आरबीआई की रेंज से थोड़ा ऊपर है, पहले तो ज़्यादा ही ऊपर चला गया था, इसको कंट्रोल किया। अगर आपसे पूछा है आरबीआई इन्फ्लेशन को कंट्रोल कैसे करता है, तो आरबीआई के पास एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है MPC, monetary policy committee. MPC के टूल्स होते हैं repo rate, reverse repo rate, उन सब टूल्स के थ्रू आरबीआई जो होता है वो हमारी कंट्री में इन्फ्लेशन को कंट्रोल करता है। उसके अलावा ओपन मार्केट ऑपरेशंस भी होते हैं, ये भी आरबीआई का एक टूल होता है, ठीक है। ये सब टूल्स के थ्रू आरबीआई हमारी कंट्री में इन्फ्लेशन को, महंगाई दर को कंट्रोल करता है, क्योंकि हमारी कंट्री में महंगाई दर नहीं बढ़ना चाहिए, नहीं तो बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है। चलते हैं स्टूडेंट्स फोर्टीन क्वेश्चन पे, फाइनेंस और बैंकिंग का क्वेश्चन है। इसके साथ हमारा थर्ड फेज खत्म होगा, फिर हम चलेंगे अपने फोर्थ फेज के ऊपर। अभी तीन फेज और बचे हैं। श्याम श्रीनिवासन को रीअपॉइंट किया गया है एमडी और सीईओ किस बैंक का? Axis bank, Federal bank, ICICI bank या फिर Yes bank. Sorry, Shyam Srinivasan has been reappointed as the managing director and chief executive officer of which bank? Axis bank, Federal bank, ICICI bank या येस बैंक? स्टूडेंट्स बिल्कुल ही इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, फेडरल बैंक, ठीक है। फेडरल बैंक इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही सही आंसर है। तो आप देख सकते हो Federal Bank reappoints Shyam Srinivasan as managing director and chief executive officer. Students जो सीईओ लिखा ना, इससे मुझे क्वेश्चन याद आ गया। अमेजॉन कंपनी के सीईओ बदल चुके हैं, अब जेफ बेजोस अमेजॉन के सीईओ नहीं रहे। कौन है अमेजॉन के नए सीईओ? बताने की कोशिश करो। तब तक मैं चलता हूं अपने फोर्थ पार्ट पे। तो स्टूडेंट शुरू करते हैं अपना फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट का पहला क्वेश्चन स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का आप लोगों के सामने।
क्वेश्चन है, दशअवतारा एक डांस फॉर्म है, इंडिया के किस स्टेट से जुड़ी हुई डांस डांस फॉर्म है दशअवतारा? तमिलनाडु, केरला, गोवा, कर्नाटका। कोशिश करो। तो पहले मैंने आपसे पूछा था कि अमेजोन के सीईओ बदल चुके हैं, नए सीईओ का नाम कौन क्या है अमेजोन के? अब जेफ बेजोस अमेजोन के सीईओ नहीं रहे, तो जो स्टूडेंट्स नए सीईओ अमेजोन के, उनका नाम क्या है? उनका नाम है बिल्कुल एंडी जेसी। एंडी जेसी असल में नए सीईओ बन चुके हैं अमेजोन के। क्या इसका मतलब है कि अब अमेजोन के मालिक जेफ बेजोस नहीं रहे? नहीं, वो मालिक अभी भी हैं, बस अब वो काम थोड़ा कम देखेंगे, काम ज़्यादा एंडी जेसी देखेंगे, ठीक है। <clears throat> बिल्कुल सही, ठीक है स्टूडेंट्स, चलते हैं अपने फोर्थ पार्ट के पहले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है स्टूडेंट्स हमारा स्टैटिक अफेयर्स का आर्टिकल। आपसे पूछा रहा है दशअवतारा एक डांस फॉर्म है, इंडिया की कौन सी स्टेट से जुड़ती है डांस फॉर्म? ठीक है, Dashavatara is a dance form related to which of the following state? Tamil Nadu, Kerala, Goa या कर्नाटका। मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ स्टूडेंट्स, अगर इंडिया के ऐसे मैं कोस्ट लाइन ड्रॉ करूँ ना, कोस्ट लाइन इंडिया की, तो ये जो महाराष्ट्र, गोवा, फिर उसके बाद कर्नाटका, केरला, ये सारे रीजन को बोलते हैं, कोस्ट वाले रीजन को हम बुलाते हैं कोंकण रीजन, कोंकण रीजन। अब पूरे कोंकण रीजन में ना ये जो दशअवतार डांस फॉर्म है बहुत ज़्यादा फेमस है, पर एक स्टेट से जो सबसे ज़्यादा जुड़ा हुआ है वो है स्टूडेंट्स इसका ऑप्शन नंबर सी, मतलब गोवा। गोवा स्टेट से सबसे ज़्यादा कल्चरली जुड़ा हुआ है दशअवतार डांस फॉर्म। इस डांस फॉर्म में क्या दिखाया जाता है, जैसे आपको नाम से पता लगता है दशअवतार, दस अवतार, तो लॉर्ड विष्णु के जो दस अवतार हैं उनको डांसिंग और सिंगिंग के थ्रू दिखाया जाता है दशअवतार डांस फॉर्म के अंदर, ठीक है। चलते हैं हम अपने सेकंड क्वेश्चन में। बहुत अच्छा क्वेश्चन है स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का आप लोगों के सामने। International court of justice ICJ कहाँ बेस्ड है? The Hague, Netherlands, Singapore, इसकी कैपिटल इससे लिखी क्योंकि सिंगापुर कैपिटल सिंगापुर सिटी होती है, London United Kingdom, Vienna Austria. International court of justice students आपको कहाँ पर मिलेगा? कोशिश करो। The Hague Netherlands, Singapore Singapore city, London United Kingdom, Vienna Austria. तो जितना मैं देख रहा हूँ अब तक आप में से किसी ने इस क्वेश्चन को अभी तक शुरू नहीं किया, जल्दी से अटेम्प्ट करना शुरू कर दो। बिल्कुल स्टूडेंट जो सही आंसर है वो है बिल्कुल सही, आप लोगों ने अटेम्प्ट करना शुरू कर दिया, option number A the Hague Netherlands. आपको यहाँ पर आईसीजे भी मिल जाएगा और इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट भी मिल जाएगा, ठीक है। अब आपको थोड़ा दिखाता हूँ इसके बारे में। तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस आपको मिलेगा द हेग नीदरलैंड्स में। यूनाइटेड नेशन के ना स्टूडेंट्स, यूनाइटेड नेशन के छः प्रिंसिपल ऑर्गन्स होते हैं, मतलब यूएन के अंदर बड़े सारे ऑर्गन्स, उसमें से छः सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं, उसका एक ऑर्गन है आईसीजे। बनाया गया सर इसको 1945 में, 1945 में, ठीक है। और ठीक है, अगर आपको नीदरलैंड्स का एक मैप दिखाऊं तो ये नीदरलैंड कंट्री है, ये इनकी कैपिटल एम्स्टर्डम, और यहाँ पर आपको मिलेगा द हेग, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, आगे चलते हैं, चलते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है करंट अफेयर्स कैटेगरी, आपसे पूछा जा रहा है एक नेशनल लेवल की हैकेथॉन, इसका नाम है Samvedan 2021 sensing solution for Bharat. Samvedan 2021 sensing solution of Bharat जो है स्टूडेंट्स, ये रिसेंटली लॉन्च की है किस इंस्टीट्यूट ने with collaboration of Sony India? कोशिश करो।
क्वेश्चन है स्टूडेंट्स की the national level hackathon Samvedan 2021 sensing solution for Bharat have been launch by which institution in collaboration with Sony India. Sony India के साथ मिलकर किस इंस्टीट्यूशन ने संवेदन 2021 को शुरू किया? IIT Delhi, IIT Madras, IIT Kanpur, IIT Hyderabad. तो स्टूडेंट्स इसका बिल्कुल ही जो सही आंसर है वो है, ठीक है, ठीक है स्टूडेंट्स, बिल्कुल ही जो सही आंसर है इस क्वेश्चन का स्टूडेंट्स वो है option number B, IIT Madras. ठीक है, अगर आप में से मुझे कोई बता सके स्टूडेंट्स, ये जो आईआईटी मद्रास है ये असल में आपको आज के टाइम पर अगर आईआईटी मद्रास जाना आपको किस सिटी की फ्लाइट लेनी पड़ेगी या किस सिटी की ट्रेन लेनी पड़ेगी, आप मुझे बताना। ठीक है, आईआईटी मद्रास है कहाँ पर? ठीक है, तो अब ये जो संवेदन है ये है क्या? ये असल में एक हैकेथॉन है, मतलब ऐसा होता है कि लोगों से अपील की जाती है आप इसमें पार्टिसिपेट करो, कोई नई टेक्नोलॉजी के सोल्यूशन निकालो मान लीजिए। ठीक है, आईआईटी मद्रास ने सोनी इंडिया के साथ मिलकर इसको शुरू किया है। स्टूडेंट्स मुझे आईआईटी मद्रास वाला क्वेश्चन का आंसर जरूर बताना। तब तक हम चलते हैं अपने फोर्थ क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है Current Affairs कैटेगरी का, वो कौन सी कंट्री है जिसके साथ इंडिया ने 1.3 बिलियन डॉलर्स की एक डील साइन करी है? इस डील के अंदर इंडिया डेवलप करेगा एक 679 मेगावाट का lower Arun hydro power project, मतलब एक डैम। आपसे पूछा रहा है कहाँ पर ये किस कंट्री के साथ में इस एग्रीमेंट को साइन किया है? भूटान, नेपाल, मालदीव, बांग्लादेश। कोशिश करो। बिल्कुल सही, आईआईटी मद्रास आपने बिल्कुल सही बता दिया। चेन्नई जो कैपिटल है तमिलनाडु की, बिल्कुल सही स्टूडेंट्स। आज अपने फोर्थ क्वेश्चन पे Current Affairs कैटेगरी क्वेश्चन है, किस कंट्री के साथ इंडिया ने 1.3 बिलियन डॉलर्स, तो मैं आपको दिखाता हूँ वो जो मैं आपको मिलियन बिलियन समझाता कैसे कैलकुलेट करते हैं। देखो 1.3 बिलियन डॉलर्स की बात हो रही है ना, तो पहले तो देख लेते हैं 1.3 बिलियन डॉलर, इसको डॉलर ही रहने देते हैं। 1.3 बिलियन होता है 130 करोड़ डॉलर्स के आसपास। ठीक है, अब इसको मल्टीप्लाई कितने से करना है? इसको मल्टीप्लाई करना है कुछ 70 के आसपास, 72 या 73 के आसपास डॉलर और रुपी का कन्वर्जन रेट चल रहा है। तो अमाउंट होनी चाहिए कुछ एट पॉइंट मतलब आठ हज़ार छः सौ करोड़ रुपए के आसपास की अमाउंट टोटल होनी चाहिए, ठीक है, रुपए में। ठीक है, तो बिल्कुल से आप लोग स्टूडेंट्स बता रहे हो क्वेश्चन का बिल्कुल सही answer option B Nepal. Nepal के साथ एक 1.3 बिलियन डॉलर्स की डील साइन करी इंडिया ने। इस डील के अंदर इंडिया 679 मेगावाट का lower Arun hydro power project बनाएगा। और आपको बताता हूँ इससे पहले एक अरुण 3 हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की भी डील हमने नेपाल के साथ साइन की है। तो ये दूसरा बड़ा डैम है जो इंडिया नेपाल में बनाने वाला है। ठीक है, उससे पहले भी हमने डैम्स तो काफ़ी बनाए हैं। इंडिया की सरकारी कंपनी है एस जी वी एन, सतलुज जल विद्युत निगम, उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाएगी इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने की। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने पांचवें क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है Current Affairs कैटेगरी का, veteran former Indian player Yashpal Sharma, recently इनकी डेथ होगी एट the age of 66। इन्होंने इंडिया को रिप्रेजेंट किया था किस इवेंट में, किस स्पोर्टिंग इवेंट में? Football, hockey, cricket, wrestling. Veteran former Indian player Yashpal Sharma has passed away at the age of 66। He represented India in which event? किस इवेंट में इन्होंने इंडिया को रिप्रेजेंट किया था? फुटबॉल, हॉकी, क्रिकेट या रेसलिंग? कोशिश करो। बिल्कुल ही स्टूडेंट जो सही आंसर है इस क्वेश्चन का वो है ये हमारी कंट्री एक बहुत ही ग्रेट क्रिकेटर है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर सी।
तो यशपाल शर्मा ने 1970s और 80s के दौरान इंडिया की क्रिकेट टीम में इन्होंने के एक मेंबर थे। 1983 में जो क्रिकेट वर्ल्ड कप की टीम थी उसके भी असल में एक मेंबर थे, ठीक है। तो इनकी रिसेंटली डेथ हो गई एट the age of 66। चलते हैं हम अपने छठवें क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है Current Affairs कैटेगरी का, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। National research centre on yak, आप अगर स्टूडेंट्स किसी हिली एरिया में गए होगे आपने जरूर देखा होगा याक को वहाँ पर खड़ा किया होता है फोटोज़ के लिए, ठीक है। कोई बार उस पर थोड़ा सामान भी ढोया जाता है। मैं आपको दिखाऊंगा याक कैसे दिखते हैं। तो आपसे पूछा रहा है national research centre on yak ने रिसेंटली एक, एक एग्रीमेंट कर लिया है किस इंश्योरेंस कंपनी के साथ। इस एग्रीमेंट के हिसाब से इंडिया का पहला इंश्योरेंस पॉलिसी हिमालयन याक के लिए शुरू की जाएगी। क्या ये एग्रीमेंट किया गया नेशनल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड के साथ, United India insurance company limited के साथ, life insurance corporation of India के साथ या ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड के साथ? कोशिश करो। काफ़ी सारे लोगों ने बिल्कुल सही अटेम्प्ट करना शुरू कर दिया क्वेश्चन का आंसर। बिल्कुल ही सही आंसर है option number A, national insurance company limited. ये होते हैं स्टूडेंट्स हिमालयन याक। तो आप देख सकते हो article in a first Himalayan yaks to be insured, insured मतलब उनका इंश्योरेंस किया जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं स्टूडेंट्स, चलते हैं बिल्कुल बिस्वजीत आप बिल्कुल से बता रहे हो, ये जो सेंटर है ना national research centre on yak, ये भी आपको अरुणाचल प्रदेश में ही मिलेगा, ठीक है। सुन चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है अपना seventh question current affairs category का। वो कौन सी कंट्री है जिसने पहली बार एक्सपोर्ट किए हैं एप्पल्स को पचास साल में? Which country has exported, exported मतलब देखो ये इंडिया, तो जब हम इंडिया से कुछ सामान बाहर भेजते हैं ये हमारा एक्सपोर्ट होता है। जब हम इंडिया में कुछ सामान मंगवाते हैं वो होता है हमारा इंपोर्ट। इस कंट्री ने इंडिया को एक्सपोर्ट किया, मतलब हमारी कंट्री में इन्होंने एप्पल्स भेजे हैं पचास सालों में पहली बार। चाइना, इसराइल, यूके, ऑस्ट्रेलिया, कोशिश करो। बिल्कुल आप लोगों ने सही अटेम्प्ट कर दिया क्वेश्चन का आंसर यूनाइटेड किंगडम। आपको दिखा देता हूँ। तो UK minister celebrate British apple export to India for the first time in fifty years. चलते हैं स्टूडेंट्स अपने एट्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है हमारा Current Affairs कैटेगरी का। वो कौन सी इंडियन स्टेट या यूनियन टेरिटरी है जहां पर मैक्सिमम डेथ्स रिपोर्ट की गई हैं लाइटनिंग की वजह से 2020-21 के दौरान? रिसेंटली एक रिपोर्ट के हिसाब से पता चला। क्या सबसे ज़्यादा डेथ्स रिपोर्ट की गई लाइटनिंग की वजह से उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश या गुजरात? कोशिश करो। Hello everyone, hello, welcome, good good afternoon, sorry. Which Indian state slash union territory has maximum deaths due to lightning strikes during the 2021-2020 as per annual lightning report? तो इसका स्टूडेंट जो बिल्कुल ही सही आंसर है, बिल्कुल सही आप लोगों ने बताना शुरू कर दिया, बिल्कुल सही आंसर है option B Bihar. Bihar state में सबसे ज़्यादा डेथ्स रिपोर्ट की गई इस ड्यूरेशन के दौरान लाइटनिंग की वजह से। देखो लाइटनिंग वजह से डेथ कहाँ पर होगी? अगर एक ओपन फील्ड है तो एग्रीकल्चर में हम ओपन फील्ड कर देते हैं, पूरा खेत मतलब क्लीन कर देते हैं, पेड़ों पूड़ों को निकाल देते हैं। और अगर रूरल पॉपुलेशन ज़्यादा, मतलब गांव में रहने वाली पॉपुलेशन ज़्यादा, तो ज़्यादातर लोग गांव में जो होता है वो ओपन फील्ड के आसपास भी घर बनाते हैं। ऐसे केस में लाइटनिंग वजह से डेथ के चांसेस सबसे ज़्यादा बढ़ जाते हैं, ठीक है। Bihar saw most deaths due to lightning strikes between April 2022 March 2021।
ठीक है स्टूडेंट्स, चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नाइन्थ क्वेश्चन है Current Affairs कैटेगरी का। आप ये जो रॉकेट को देख रहे हो ना, इस रॉकेट का नाम है न्यू शेपर्ड लॉन्च सिस्टम। आपसे स्टूडेंट्स पूछा जा रहा है वो कौन सी कंपनी है जिस कंपनी को अपने न्यू शेपर्ड लॉन्च सिस्टम के लिए रिसेंटली फ्लाइंग अप्रूवल मिल चुका है। मतलब अब ये जो रॉकेट है ये स्पेस में ह्यूमंस को लेके जा सकता है। ये अप्रूवल किसको मिला है? Virgin Galactic, Blue Origin, SpaceX या बोइंग? कोशिश करो। Which company develop New Shepard launch system which got flying approval recently? किसको मिला ये अप्रूवल? तो जितना मैं देख रहा हूँ बिल्कुल काफ़ी सारे लोगों ने बिल्कुल सही अटेम्प्ट कर दिया इस क्वेश्चन का आंसर। इसका स्टूडेंट्स बिल्कुल ही जो सही आंसर है, किरण हमको और थोड़ी एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं डेथ्स ड्यू टू लाइटनिंग वजह से, थैंक यू किरण। बिल्कुल सही स्टूडेंट्स, बिल्कुल सही आंसर है option number B, Blue Origin. Blue Origin जो कि एक कंपनी है जेफ बेजोस की, और आपको बताता हूँ न्यू शेफर्ड लॉन्च सिस्टम का जब पहला लॉन्च होगा ना स्पेस में, उसमें जेफ बेजोस भी स्पेस में जाने वाले, ठीक है। वर्जिन गैलेक्टिक की कंपनी के मालिक है रिचर्ड ब्रांसन, ये स्पेस में अभी जाकर आया आज से दस का दिन पहले। स्पेस एक्स कंपनी है इलॉन मस्क की, ये तो सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल कंपनी है अब तक प्राइवेट के हिसाब से स्पेस में। और बोइंग जो यूएसए में वैसे तो कमर्शियल एयरक्राफ्ट बनाता है, ये भी अपना स्पेस प्रोग्राम इस टाइम पे चला रहे हैं, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो Jeff Bezos space flight, US approves Blue Origin licence for human space travel aboard, ठीक है। चलते हैं हम अपने दसवें क्वेश्चन पे स्टूडेंट्स। क्वेश्चन है हमारा Current Affairs का, ठीक है। आपसे पूछा रहा है वो कौन सा शहर है जहां होस्ट किया गया एससीओ फॉरेन मिनिस्टर्स मीटिंग को फोर्टीन ऑफ जुलाई 2021 को। इस मीटिंग में हमारी कंट्री के जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं एस जयशंकर, वो मिले चाइना के फॉरेन मिनिस्टर से। कहाँ होस्ट किया जा रहा है इस मीटिंग को? दुशानबे, अलमाती, बिश्केक या ताशकंद? कोशिश करो। Which city hosted the SCO foreign ministers meeting on fourteen of July 2021? तो काफ़ी सारे लोगों ने अटेम्प्ट करना शुरू कर दिया इस क्वेश्चन का आंसर। बिल्कुल ही सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, दुशानबे। दुशानबे भी इस मीटिंग को रखा गया। दुशानबे कैपिटल किसके स्टूडेंट्स? दुशानबे कैपिटल है तजिकिस्तान की। तो तजिकिस्तान की कैपिटल दुशानबे में असल में हमारी कंट्री के external affairs minister S Jaishankar मिले चाइना के फॉरेन मिनिस्टर जिनका नाम है मिस्टर वैंग यी से, ठीक है। आगे चलते हैं स्टूडेंट्स, चलते हैं हम अपने इलेवेंथ क्वेश्चन में। बहुत अच्छा क्वेश्चन है स्टूडेंट सोशल स्टडीज का। आपसे पूछा जा रहा है एक रेप्टाइल को वो अलग कैसे होता है? What makes a reptile a reptile? क्योंकि वो कोल्ड ब्लडेड होता है, क्योंकि वो वार्म ब्लडेड होता है, क्योंकि वो सुन नहीं सकता, या फिर वो एग देता है, एग ले करता है। अच्छा क्वेश्चन है, इसमें से दो आंसर्स बन सकते हैं, पर आपको ज़्यादा अच्छे वाला चूज करना है। What makes a reptile a reptile? तो स्टूडेंट जो सोशल स्टडीज के क्वेश्चन होते हैं ना, ये बड़ी सारे सब्जेक्ट से आ सकते हैं, history, polity, sciences, general sciences, chemistry, biology, कहीं से भी, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो जनरल साइंस में कहीं से भी हो सकते हैं, ठीक है। तो जितना मैं देख रहा हूँ काफ़ी सारे लोगों ने अटैम्प्ट करना शुरू कर दिया। स्टूडेंट्स मैं आपको क्या चीज़ बता रहा था, कि इसके दो आंसर्स हो सकते हैं। Option number A cold blooded भी इसका सही आंसर है, एग लेइंग भी सही आंसर है। पर आपको समझाता हूँ इसमें क्यों मैंने एग लेइंग इसका सही आंसर बनाया, क्योंकि एक रेप्टाइल का जो ब्लड होता है वो कोल्ड होता है, मतलब ऐसा नहीं कि ठंडा होता है, ठीक है, थोड़ा सा कोल्ड ब्लडेड होता है। इसकी वजह से वो अपनी नेक्स्ट जनरेशन को अपनी बॉडी में जन्म नहीं दे सकता, जैसे ह्यूमंस और बहुत सारे एनिमल्स देते हैं। जो एनिमल्स अपनी नेक्स्ट जनरेशन को अपनी बॉडी में जन्म देते हैं वो वार्म ब्लडेड होते हैं, पर ये कोल्ड ब्लडेड होते हैं, ये अपनी नेक्स्ट जनरेशन को अपनी बॉडी में जन्म नहीं दे सकते, इसी वजह से इनको एग ले करने होते हैं ताकि इनकी नेक्स्ट जनरेशन अंडों के थ्रू आ सके, ठीक है। इसलिए ये जो रेप्टाइल है सबसे अच्छी, अगर इसकी अगर आपको डेफिनेशन बतानी हो तो एग लेइंग होते हैं, ठीक है। आगे चलते स्टूडेंट्स, रेप्टाइल क्या होता है? रेप्टाइल असल में एक नहीं सिर्फ रेंग, मतलब रेप्टाइल एक सेट ऑफ स्पीशीज होती है रेप्टाइल की, अगर आप सर्च करो, जैसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं उनको रेप्टाइल बोलते हैं, स्नेक है रेप्टाइल, एलिगेटर रेप्टाइल है, ठीक है, सब रेप्टाइल्स होते हैं। तो वो अलग क्यों है ये मैंने आपको यहाँ पर बताया, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, बिल्कुल निरंजन, ए और डी दोनों ओके, पर ज़्यादा थोड़ा सा अच्छा ऑप्शन बन जाएगा ए, मतलब आप ऐसे मानो इसकी वजह से ही असल में एग लेइंग होती है, ठीक है। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने बारहवें क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है बहुत ही अच्छा हमारा सोशल स्टडीज़ का आपसे पूछा रहा है, वो ब्लड वेसल्स का नाम बताओ जो कि ब्लड को हार्ट से दूर लेके जाती है। Which of the following is large blood vessels that carries blood away from the heart, heart से दूर लेके जाती है blood. Vein, artery, artery, capillary, nerve. कोशिश करो। Hello Vanshal Pal, hello, welcome, good afternoon. Which of the following is a large blood vessel that carries blood away from the heart, ठीक है। तो स्टूडेंट्स इसका जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो है option number B, artery. Artery वो रिस्पॉन्सिबल वेन्स हैं जो कि खून को हार्ट से दूर लेके जाती है। इसमें सबसे बड़ी जो आर्टरी होती है उसका नाम होता है शायद आरोटा, हाँ, ऐसा कुछ नाम होता है, आरोटा, सबसे बड़ी आर्टरी, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट, चलते हैं हम अपने थर्टीन्थ क्वेश्चन पे। अच्छा क्वेश्चन है, आपको थोड़ा सा समझाता हूँ बैड बैंक ऑफ इंडिया के बारे में, बैड बैंक ऑफ इंडिया के बारे में। तो देखो स्टूडेंट्स, यहाँ ना क्वेश्चन आंसर्स करें तो मैं बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन दूंगा तो आप बोर हो जाओगे, ठीक है। इसलिए मैं क्या करता हूँ, जो डेली Current Affairs की क्लास में लेता हूँ ना बैंक लेडर यूट्यूब चैनल पे, वहाँ पर पांच न्यूज़ कराता हूँ। न्यूज़ ऐसे टॉपिक्स पे हैं जिनको समझाना थोड़ा और ज़्यादा जरूरी हो जाता है, ठीक है। क्वेश्चन है फाइनेंस और बैंकिंग का कि हमारी कंट्री के पहले एमडी मैनेजिंग डायरेक्टर कौन होंगे national asset reconstruction company limited के। इसको ना बैड बैंक ऑफ इंडिया भी बुलाया जा रहा है। ये है क्या, जल्दी से समझाता हूँ। ये कंपनी बनाई गई है, इसका काम होगा S B I, H D F C सारे बैंकों को बोलना आपका जो जो लोन का पैसा वापस आपके पास नहीं आया उसका सारा रिकॉर्ड हमको दो, हम कोशिश करेंगे उस पैसे को वापस लाने की। अगर वो पैसा वापस आता है उसमें से कुछ हिस्सा हमारा, बाकी आपका। इसको बोला जाएगा नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी या फिर बैड बैंक ऑफ इंडिया। इसके पहले एमडी कौन है? के वी कामत, श्याम श्रीनिवासन, पद्मा कुमार माधवन नायर या फिर एम के जैन। कोशिश करो। तो आ, रवीना, ये क्लास जो है ना इसमें टोटल सिक्स पार्ट्स हमको कवर करने थे पूरा हफ्ता रिवाइज करने के लिए। चार पार्ट हमारे हो गए, दो पार्ट्स बचे, ठीक है। हर पार्ट में फोर्टीन क्वेश्चन है तो टोटल बस हमारे स्टूडेंट्स ट्वेंटी एट और क्वेश्चन बचे, मतलब इसके अलावा एक और है तो ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन बचे, ठीक है।
ठीक है स्टूडेंट्स, तो बिल्कुल इसका सही आंसर है Padma Kumar Madhavan Nair, option number C. Padma, बिल्कुल सही विश्वजीत, पद्मा कुमार माधवन नायर जो कि इससे पहले काम करते थे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, इनको बना दिया गया है first managing director of National Asset Reconstruction Company Limited. तो आप देख सकते हैं news article, the National Asset Reconstruction Company Limited so called bank bad bank of India. तो इसको हेड करेंगे पद्मा कुमार माधवन नायर। इससे पहले काम करते थे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, वहाँ पर भी इनका काम था स्ट्रेस एसेट का, मतलब जो लोन्स वापस नहीं आ रहे उनको कैसे, उन पर कैसे काम करना, ठीक है। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने फोर्टीन क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर फाइनेंस और बैंकिंग का, अच्छा क्वेश्चन है। बैंक फॉर इंटरनेशनल सेटलमेंट जिसको बी I S भी बुलाते हैं, इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है? Manila Philippines, Chicago Washington DC, Basel Switzerland या फिर all of the above. Bank for International Settlement is headquartered at, कहाँ पर है हेडक्वार्टर्स बी I S के? कोशिश करो। Manila Philippines, Chicago, sorry Washington DC नहीं, शिकागो यूएसए, कैपिटल तो यूएसए, सॉरी कंट्री तो यूएसए, बेसल स्विट्जरलैंड या फिर all of the above. Hello Priya, welcome, good afternoon, welcome. तो स्टूडेंट्स बिल्कुल ही जो सही आंसर है इस क्वेश्चन का वो है option number C, Basel Switzerland. Basel Switzerland में असल में आपको हेडक्वार्टर्स मिलेंगे, किसके हेडक्वार्टर्स मिलेंगे? International B I S, Bank of for International Settlement, ठीक है, बिल्कुल सही स्टूडेंट्स। तो Bank for International Settlement headquarters Basel Switzerland बनाया गया था 1930 में। दुनिया भर के जो सेंट्रल बैंक्स हैं उनको एक तरह से रिलेट करने के लिए, जोड़ने के लिए बैंक है सेंट्रल बैंक। जैसे हमारी कंट्री का सेंट्रल बैंक है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ऐसे दुनिया में हर एक कंट्री का एक सेंट्रल बैंक होता है, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, चलते हैं हम अपने फिफ्थ पार्ट पे। तो बस स्टूडेंट्स हमारे दो पार्ट बचे हैं, मतलब 28 क्वेश्चन बचे हैं, जल्दी जल्दी खत्म करने की कोशिश करता हूँ। फिफ्थ पार्ट का पहला क्वेश्चन स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का आप लोगों के सामने क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, बेसल जगह का नाम है विश्वजीत। क्वेश्चन है what is the capital of Comoros? Comoros के स्टूडेंट्स कैपिटल क्या है? मोरोनी, मलाब, मलाबो, अस्मारा या Mogadishu. What is the capital of Comoros? Comoros एक कंट्री है, इसकी कैपिटल बताने की कोशिश करो, जो इसका बिल्कुल ही सही आंसर है वो है option number A Moroni. Moroni capital है कोमोरोस की, मैं आपको स्टूडेंट्स दिखा भी देता हूँ। तो अगर आप देखो कोमोरोस कैपिटल है मोरोनी, ठीक है, करेंसी है कोमोरो, कोमोरियन फ्रैंक। अगर आप देखो ये अफ्रीका है, अफ्रीका में इस रीजन को बोलते हैं ईस्टर्न अफ्रीका, बहुत बड़ी एक आइलैंड कंट्री है यहाँ पर। स्टूडेंट्स एक सेकंड बस, मुझे आप एक सेकंड का पॉज दो, मैं जल्दी से इसका जो चार्जर है उसको ऑन कर लेता हूँ, ठीक है, एक सेकंड बस।
ठीक है स्टूडेंट्स, शुरू करते हैं वापस से। तो क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, हाँ, कि कोमोरोस कैपिटल है, सॉरी कोमोरोस की कैपिटल क्या है, तो स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है कोमोरोस की कैपिटल है मोरोनी। ठीक है, कोमोरोस की कैपिटल है मोरोनी, ये वाली। आगे चलते हैं, चलते हैं स्टूडेंट्स हम अपने ठीक है, चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है हमारा स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का आप लोगों के सामने। The honey and horticulture production is related to which of these agriculture revolution. देखो हमारी कंट्री में बड़े तरह के रेवोल्यूशन आए। हनी और हॉर्टिकल्चर की प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए कौन सा रेवोल्यूशन था? Rainbow revolution, green revolution, brown revolution, golden revolution. कोशिश करो इसमें से वो कौन सा रेवोल्यूशन था जिसके थ्रू हनी और हॉर्टिकल्चर की प्रोडक्शन को बढ़ाया गया हमारी कंट्री में। ठीक है, तो जितना मैं देख रहा हूँ सबसे पहले अटेम्प्ट कर दिया इस क्वेश्चन को अवंतिका ने। अवंतिका बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी। स्टूडेंट्स इसका जो बिल्कुल ही सही आंसर है, हनी और हॉर्टिकल्चर की जो प्रोडक्शन है उसको बढ़ाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो रिस्पॉन्सिबल था वो था गोल्डन रेवोल्यूशन। ठीक है, तो गोल्डन रेवोल्यूशन के थ्रू हनी और हॉर्टिकल्चर की प्रोडक्शन को बहुत ज़्यादा बढ़ाया गया हमारी कंट्री के अंदर। मैं कुछ समझा रहा था आ, अच्छा मैं शायद ये आपको समझा रहा था कि ये अफ्रीकन यूनियन है। अफ्रीकन यूनियन के बगल में आपको मिलेगा एक बहुत बड़ा आइलैंड कंट्री, इसका नाम है मडागास्कर। मडागास्कर के ऊपर आपको मिलता है कोमोरोस, और इसी एरिया में आपको मिल जाते हैं बहुत सारी और कंट्री, रीयूनियन आइलैंड्स है, फिर मॉरिशियस भी आपको सब इस, इसी इसी रीजन में आपको सब कुछ मिल जाता है। ठीक है, आगे चलते हैं स्टूडेंट्स। तो इसका बिल्कुल जो सही आंसर आपको बता दिया, गोल्डन रेवोल्यूशन के थ्रू हनी और हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन को हमारी कंट्री में बहुत ज़्यादा बढ़ाया गया। तो गोल्डन रेवोल्यूशन जो था ये 1991 से लेकर 2003 के बीच में चला। ठीक है, और इसमें हनी हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन को बहुत ज़्यादा बढ़ाया गया। और हाँ, इस रेवोल्यूशन के फादर, मतलब father of the revolution consider किया था निरपक तुतेज को। अगर आप में से मुझे कोई बता सके कि वाइट रेवोल्यूशन, वाइट रेवोल्यूशन का फादर किसको कंसीडर किया था, वाइट रेवोल्यूशन के थ्रू मिल्क की प्रोडक्शन को हमारी कंट्री में बहुत ज़्यादा बढ़ाया गया था। कोशिश करो, who is known as the father of white revolution in India. चलते हैं स्टूडेंट्स अपने थर्ड क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है हमारा current affairs कैटेगरी का आप लोगों के सामने, किसको अपॉइंट किया गया है leader of the house in Rajya Sabha, जो कि थावरचंद गहलोत की जगह आएंगे। Who has been appointed as the leader of the house in Rajya Sabha, succeeding, succeeding मतलब अभी जगह लेंगे थावरचंद गहलोत की, क्योंकि थावरचंद गहलोत तो चले गए, अब वो तो कर्नाटका के गवर्नर बना दिए गए, उनकी जगह leader of the house in Rajya Sabha किसको अपॉइंट किया गया? अमित शाह, पीयूष गोयल, निर्मला सीतारमन, नितिन गडकरी। मैंने स्टूडेंट्स आपसे क्वेश्चन पूछा था व्हाइट रेवोल्यूशन जिसके थ्रू हमारी कंट्री में मिल्क की प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ाई गई, या ऑपरेशन फ्लड भी इसको बुलाया था, इसके father father of the revolution कौन थे? उनका नाम था डॉक्टर वर्गीस कुरियन। वर्गीस कुरियन को बुलाया जाता है फादर ऑफ वाइट रेवोल्यूशन। ठीक है, रही बात हमारे थर्ड क्वेश्चन की, तो बिल्कुल आप लोग सही बता रहे हो ऑप्शन में बी पीयूष गोयल, जो कि हमारी कंट्री के पहले रेलवे मिनिस्टर होते थे। ठीक है, अब इनको बना दिया गया है as the leader of the house in Rajya Sabha. देखो स्टूडेंट्स मैं आपको बताता हूँ, राज्यसभा, लोकसभा, दोनों में आपको मिलेंगे लीडर, दोनों में आपको मिलेंगे स्पीकर। लोकसभा के स्पीकर कौन है? ओम बिरला। राज्यसभा के स्पीकर कौन है? Vice president. लोकसभा के लीडर कौन है? हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर। राज्यसभा के लीडर कौन है? अभी बनाया गया यहाँ पर पीयूष गोयल को, ठीक है। चारों पोजीशंस मैंने आपको बता दी, ठीक है स्टूडेंट्स। तो देख सकते हो Piyush Goyal appointed leader of the house in Rajya Sabha. पहले थावरचंद गहलोत थे और पीयूष गोयल के पास पहले रेलवे मिनिस्ट्री थी और एक दो मिनिस्ट्री थी, अब इनके पास बची है टेक्सटाइल, कॉमर्स और कंज्यूमर अफेयर्स, ठीक है। आगे चलते हैं, चलते हैं अपने फोर्थ क्वेश्चन पे स्टूडेंट्स। क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एनटीपीसी रिन्यूएबल एनर्जी ने अनाउंस किया कि वो कंस्ट्रक्ट करेगा 4750 मेगावाट का इंडिया का सबसे बड़ा सोलर पावर प्रोजेक्ट। आपसे पूछा जा रहा है किस रीजन में इस प्रोजेक्ट को बनाया जाएगा। NTPC renewable energy has announced to construct 4750 megawatt India single largest solar photovoltaic project in which region? Rann of Kutch में इसको बनाया जाएगा, जोधपुर में, नैनीताल में, लद्दाख में। कोशिश करो कहाँ पर बनाया जाएगा इंडिया का सबसे बड़ा solar solar project. Hello Niranjan, hello Mukesh, welcome. ठीक है स्टूडेंट्स, तो बिल्कुल इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर है रण ऑफ कच्छ। मैं आपको दिखाता भी एक मैप पे। तो अगर आप देखो, पहले तो न्यूज आर्टिकल देख लो। NTPC set to construct India's largest solar power park in Kutch. ये गुजरात स्टेट है, ठीक है, आप देख सकते हैं गुजरात स्टेट है। गुजरात का जो पाकिस्तान से बॉर्डर लगता है, ये व्हाइट डेजर्ट रण बुलाया जाता है इसको, ये है रन ऑफ कच्छ। इस एरिया में कहीं पर बनाया जाएगा हमारी कंट्री का सबसे बड़ा सोलर पावर प्रोजेक्ट। आगे चलते हैं। हिमांशु, आपको इसका पीडीएफ मेरे टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगा। बस अभी क्लास में खत्म कर रहा हूँ तो वहाँ अपना टेलीग्राम चैनल शेयर करता हूँ आप लोगों के साथ, ठीक है। वहाँ पर आपको क्लासेस की पीडीएफ मिल जाएगी। वैसे टेलीग्राम चैनल है C A by Abhinav Joshi, Abhinav Joshi Unacademy, ये मेरे टेलीग्राम चैनल का नाम। पूरा आपको जो इन्फॉर्मेशन है वो बिल्कुल एंड में दिखाता हूँ, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट, चलते हैं अपने पांचवें क्वेश्चन पे। Current affairs कैटेगरी क्वेश्चन है, state of the art centre of excellence for research और analysis of narcotics, drugs and psychotropic substances. Recently centre को हमारी कंट्री के होम मिनिस्टर अमित शाह ने इनॉग्रेट किया है। कहां पर? जयपुर, देहरादून, गांधीनगर, चंडीगढ़। कोशिश करो। रोहित, ये क्लास हर संडे हुआ करेगी 12 बजे, ठीक है। और वैसे जो मैं डेली Current Affairs की स्टूडेंट्स क्लास लेता हूँ, डेली Current Affairs की क्लास होती है बैंक लैडर यूट्यूब चैनल पे, ये होती है रोज सुबह 10 से 11। वैसे और भी बहुत तरह की क्लास होती है बैंक लैडर यूट्यूब चैनल पे, डेली Current Affairs की क्लास, स्पेशल मैप की क्लास, उसके अलावा Full Week Current Affairs की full week current affair revision class, और एक क्लास होती है 6 मंथ्स रिवीजन की क्लास। उसमें हम लोग 6 महीने के हिसाब से कोई एक सेक्टर को पूरा रिवाइज करते हैं, जैसे स्पोर्ट्स, नेशनल, इंटरनेशनल, इन ये सब क्लासेस लेता हूँ, ठीक है।
चारू मैं कोशिश ज़रूर करूंगा जो आपकी रिक्वेस्ट है, ठीक है, इसको ज़रूर पूरी करने की कोशिश करूंगा। रही बात स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का आंसर, इसका बिल्कुल सही आंसर है option number C, Gandhinagar, capital of Gujarat. हमारी कंट्री के होम मिनिस्टर अमित शाह जी ने इनॉग्रेट कर दिया है एक centre of excellence related to narcotics, drugs और साइकोट्रोपिक सब्सटेंस, जिसको कहाँ इनॉग्रेट किया गया है? गांधीनगर गुजरात के अंदर। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने सिक्स क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है सिक्स current affairs कैटेगरी का, शेर बहादुर देउबा, इनको रीअपॉइंट कर दिया गया प्राइम मिनिस्टर किस कंट्री का? Sher Bahadur Deuba has been reappointed as the prime minister of which country? उनकी पिक्चर भी यहाँ लगाई है। श्रीलंका, मंगोलिया, भूटान, नेपाल। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की, किस कंट्री के प्राइम मिनिस्टर इनको फिर से बना दिया गया है? Sher Bahadur Deuba has been reappointed as the prime minister of which country recently? Sri Lanka, Mongolia, Bhutan, Nepal. कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। बिल्कुल स्टूडेंट सही आंसर इस क्वेश्चन का वो है ऑप्शन नंबर डी, नेपाल। तो नेपाल में शेर बहादुर देउबा को बना दिया गया नया पीएम। केपी शर्मा ओली का क्या हुआ? केपी शर्मा को शर्मा ओली का ये हुआ कि आपको छोटी सी कहानी सुनाता हूँ। पिछले साल 2020 में केपी शर्मा ओली के जो अलायंस था वो टूटना शुरू हो गया। बाकी लोगों ने बोला कि हमारे को भी प्राइम मिनिस्टर बनने दो, उन्होंने मना कर दिया। अलायंस टूट गया तो केपी शर्मा ओली ने नेपाल के प्रेसिडेंट विद्या देवी भंडारी को बोला कि आप ऐसा करो, विधानसभा भंग करके नए इलेक्शन अनाउंस कर दो। विद्या देवी भंडारी ने पिछले साल नवंबर में विधानसभा भंग करके इलेक्शन इस साल मार्च अप्रैल के लिए जाके अनाउंस करे। केपी शर्मा ओली को लगा कि छः महीने का टाइम है, आराम से मैं अपनी आ, अपनी अच्छी खासी वो बना लूंगा और फिर से बन जाऊंगा प्राइम मिनिस्टर। फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ नेपाल बीच में आ गया। नेपाल के सुप्रीम कोर्ट ने बोला आपने गलत तरीके से पार्लियामेंट भंग करी और नए इलेक्शन अनाउंस किए, सब कुछ कैंसिल करो। फिर से केपी शर्मा ओली को प्राइम मिनिस्टर बनाया। केपी शर्मा ओली को बोला कि जाके प्रूव करो अपनी मेजोरिटी पार्लियामेंट में, मतलब अपना फ्लोर टेस्ट दो। फ्लोर टेस्ट में केपी शर्मा ओली को हारना था क्योंकि उनके अलायंस टूट चुका था। जैसे ही वो हारे उसके बाद कुछ टाइम के लिए उनको केयर टेकर पीएम बनाया गया और अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने शेर बहादुर देउबा को नया यहाँ पर पीएम बना दिया। नेपाल में अभी इलेक्शन ही जल्दी कराए जाएंगे, ठीक है। तो आपको मैं स्टूडेंट्स दिखा सकता हूँ कि Sher Bahadur Deuba prime minister of Nepal, ये नेपाल में एक पॉलिटिकल पार्टी है नेपाली कांग्रेस, उसके प्रेसिडेंट है, ठीक है। इनको बनाया गया नेपाल का प्राइम मिनिस्टर, पांचवी बार ये नेपाल के प्राइम मिनिस्टर बनाए गए। आगे चलते हैं चलते हैं स्टूडेंट्स अपने सातवें क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है हमारा बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन, जो कि इंटरनेशनल गवर्निंग बॉडी है बैडमिंटन की, इन्होंने होस्टिंग राइट्स दे दिए इंडिया को। इंडिया वर्ल्ड चैंपियनशिप होस्ट करेगा, बीडब्ल्यूएफ मतलब बैडमिंटन की वर्ल्ड चैंपियनशिप इंडिया में होगी किस साल में? 2021, 2026, 2023 या 2022। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। आलोक बस ये क्लास के और 15-20 मिनट ही बचे हैं। हमारे कितने क्वेश्चन बच गए टोटल? हमारे 19-20 क्वेश्चन टोटल बचे, बस 19 या 20 क्वेश्चन ही बचे, ठीक है। निरंजन ने बिल्कुल सही अटेम्प्ट कर दिया इस क्वेश्चन का आंसर। बहुत सारे लोगों ने अटेम्प्ट करना शुरू कर दिया। 2026 इंडिया होस्ट करेगा badminton world championship in the year 2026। BWF जो कि है बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन, ये इंटरनेशनल गवर्निंग बॉडी है बैडमिंटन की। जैसे क्रिकेट की इंटरनेशनल गवर्निंग बॉडी है ICC, international cricket council, Olympics की इंटरनेशनल गवर्निंग बॉडी है इंटरनेशनल ओलंपिक एसोसिएशन, इसी तरह, ठीक है। इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे कुआलालंपुर में, जो कि कैपिटल है मलेशिया की। आगे चलते हैं स्टूडेंट्स, चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पे एट्थ क्वेश्चन है हमारा Current Affairs कैटेगरी का, वो कौन सा दिन है जो कि सारे साल में ऑब्जर्व किया जाता है as world youth skill day. पूरी दुनिया में वर्ल्ड यूथ स्किल डे किस डेट को होता है? Twelfth of July, thirteenth of July, fourteenth of July या fifteenth of July. World day, which day of the year is observed as the world youth skill day every year? कोशिश करो। तो बिल्कुल ही सही आंसर अटेम्प्ट करना शुरू कर दिया लोगों ने, बिल्कुल सही आप अटेम्प्ट कर रहे हो students. Option number D fifteenth of July इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। इसका मेन मोटिव है पूरी दुनिया में यह बताने की कोशिश की जा रही है कि देखो स्किल के बिना ना, स्किल के बिना आप एक सिक्योर प्रोफेशनल लाइफ नहीं अटेन कर पाओगे, क्योंकि स्किल ऐसी चीज़ होनी चाहिए जो आप बाकियों से अलग बनाते हो। तो आप अपने स्किल्स पे हमेशा काम किया करो, जो भी मेहनत जो भी हार्डवर्क आप अपने स्किल्स पे दोगे उसका हमेशा आपको रिजल्ट मिलना ही मिलना है, ठीक है। आगे चलते हैं स्टूडेंट्स, चलते हैं अपने नाइन्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है Current Affairs कैटेगरी का, वो कौन सी स्टेट की गवर्नमेंट है जिन्होंने कोलैबोरेशन किया है गूगल के साथ। कोलैबोरेशन के अंदर क्या बोला गया है, real time bus tracking system बनाया जाएगा, ठीक है। Real time bus tracking system बनाया जाएगा, इसका मतलब क्या है कि जैसे आप अपने फ़ोन पे देखते हो ना कि ऊबर अगर मंगा रहे हो तो कहाँ गाड़ी है, जोमेटो से ऑर्डर आया है तो कहाँ वो जोमेटो वाला है, ठीक है। अब आपको इसी तरह से इस पर्टिकुलर स्टेट में बसेस के बारे में पता चलेगा किस स्टेट की बात की जा रही है। गुजरात, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। Which state government has collaborated with Google to launch a real time bus tracking system? बिल्कुल सही आप लोग स्टूडेंट्स अटेम्प्ट कर रहे हो क्वेश्चन का बिल्कुल सही answer option number D Delhi. Delhi ने असल में पार्टनरशिप करी है। Delhi government Google join hands to provide real time bus bus tracking system. आगे चलते हैं, टेंथ क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा Current Affairs कैटेगरी का, वो कौन सा पेमेंट सिस्टम है जिसको कि रोक दिया गया है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई से वो पेमेंट सिस्टम अपने नए कार्ड्स यहाँ पर नहीं बांट पाएगा। Master card, Visa, RuPay, none of the above. RBI ने किस पेमेंट सिस्टम को बोला कि अब आप अपने नए कार्ड्स 22 जुलाई से इशू नहीं कर पाओगे? कोशिश करो, Master card, Visa, RuPay, none of the above. Students इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो है option number A master card. Master card को असल में परमिशन नहीं है कि 22 जुलाई से वो अपने नए कार्ड इशू कर सके। मतलब ये जो होता है ना मास्टर कार्ड, वीज़ा, रुपे, ये अपनी पार्टनरशिप करते हैं बैंकों के साथ, फिर बैंक इनके कार्ड हमको देते हैं, ठीक है। मास्टर कार्ड के कार्ड 22 जुलाई से यहाँ पर नहीं बांटे जा सके क्योंकि मास्टर कार्ड ने आरबीआई की गाइडलाइंस जो थी रिलेटेड टू जो डाटा इंडियन कस्टमर्स का वो इंडिया में ही स्टोर होगा, बाहर डाटा नहीं जाएगा, इस गाइडलाइन को आरबीआई की मास्टर कार्ड नहीं पूरा कर पाया, जिसके बाद ये स्टेप लिया गया, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, देख चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है हमारा यहाँ पर सोशल स्टडीज का, आपसे पूछा जा रहा है, अच्छा क्वेश्चन है। सेंसस 2011 के हिसाब से वो कौन सी स्टेट है जिसकी लार्जेस्ट रूरल पॉपुलेशन है? गांव में रहने वाली पॉपुलेशन किस स्टेट में सबसे ज़्यादा है अकॉर्डिंग टू सेंसस 2011? अगला सेंसस हमारा अभी तक हुआ ही नहीं, 2021 में था पर अब लग नहीं रहा हो पाएगा, अगले साल होगा शायद, ठीक है। As per census 2011 which of the following state has the largest rural population? Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Maharashtra, Punjab. कोशिश करो। बिल्कुल ही स्टूडेंट जो सही आंसर है सिमरन ने बिल्कुल सही बता दिया ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल सही आंसर उत्तर प्रदेश। जिस स्टेट की पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा उसी स्टेट में रूरल पॉपुलेशन, गाँव में रहने वाली पॉपुलेशन भी सबसे ज़्यादा है, ठीक है।
चलते हैं अपने बारहवें क्वेश्चन में। अच्छा क्वेश्चन है सोशल स्टडीज का, आपसे पूछा जा रहा है कि परसेंटेज के हिसाब से बताओ क्रिश्चियन पॉपुलेशन, क्रिश्चियन धर्म को फॉलो करने वाली पॉपुलेशन हमारी कंट्री की कौन सी स्टेट में सबसे ज़्यादा है। The percentage of Christian population is highest in which of the following states of India? Kerala, Manipur, Nagaland, Meghalaya. किस स्टेट में क्रिश्चियन पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है, नंबर ऑफ पीपल के हिसाब से नहीं, परसेंटेज के हिसाब से। बिल्कुल ही स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, नागालैंड। मैं आपको दिखा भी देता हूँ, मेरे पास बड़ा अच्छा एक यहाँ पर चार्ट है, क्रिश्चियन रिलीजन रिलीजियस सेंसस 2011। नागालैंड में कुछ 87.93% लोग क्रिश्चियनिटी को फॉलो करते हैं। पर अगर आप नंबर ऑफ पीपल के हिसाब से देखोगे तो नंबर ऑफ पीपल अगर आप इस नंबर को कंपेयर करोगे केरला के साथ तो केरला बहुत आगे है। नंबर ऑफ पीपल में केरला बहुत आगे है, पर परसेंटेज में केरला सिर्फ 18.38% पे है। इसलिए मैंने बोला था नंबर ऑफ पीपल नहीं, परसेंटेज के हिसाब से बताना, ठीक है। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने थर्टीन्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है फाइनेंस और बैंकिंग का। बस स्टूडेंट्स आखिरी हमारे पंद्रह क्वेश्चन रह गए, जल्दी से खत्म करते हैं। गवर्नमेंट ने रीलॉन्च कर दिया एक central sponsored scheme national Ayush mission. AYUSH होता है आयुर्वेदा, योगा, यूनानी, सिद्धा, होम्योपैथी, हमारे ट्रेडिशनल तरीके मेडिसिन के। तो नेशनल आयुष मिशन को लॉन्च कर दिया, रीलॉन्च कर दिया गया अगले पाँच सालों के लिए। आपसे पूछा जा रहा है इसमें कितनी अमाउंट को एलोकेट किया है हमारी कंट्री की सरकार ने। Rupees four thousand six hundred seven crore के आसपास, रुपीज़ फाइव थाउजेंड वन हंड्रेड करोड़ के आसपास, rupees three thousand three hundred seventy two crore के आसपास, या फिर rupees six thousand one hundred and sixty one crore के आसपास। तो इसका बिल्कुल ही सही आंसर है नेशनल आयुष मिशन के लिए जो अमाउंट एलोकेट की गई है वो है rupees four thousand six hundred seven crore. तो इसमें से तीन हज़ार करोड़ के आसपास जो पैसा है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को देना है, एक हज़ार छः सौ करोड़ के आसपास का जो पैसा है वो देना है स्टेट गवर्नमेंट को। जल्दी से स्टूडेंट्स आपको एक कंसेप्ट समझाता हूँ। सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम और सॉरी सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम और सेंट्रल सेक्टर स्कीम, ये वाली सेक्टर है, ठीक है। तो जो सेंट्रल सेक्टर स्कीम होती है, जो सेंट्रल सेक्टर स्कीम होती है उसकी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी सेंटर के पास है और सारा पैसा भी सेंटर को लगाना होता है। जो सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम होती है, ठीक है, इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंट्रल और स्टेट शेयर करते हैं, पैसा भी सेंट्रल और स्टेट शेयर करते हैं। तो central sorry central sector scheme सारी सेंटर के पास होती है, सब कुछ उसमें सेंटर करना होता है। सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम में पैसा को सेंटर देता है, इंप्लीमेंटेशन भी कुछ सेंटर करता है, ज़्यादातर स्टेट को ही देखनी पड़ती है। आगे चलते स्टूडेंट्स, चलते हैं हमारे फिफ्थ पार्ट के आखिरी क्वेश्चन पे। इसके बाद लास्ट फोर्टीन क्वेश्चन बच जाएंगे। क्वेश्चन है हमारा फाइनेंस और बैंकिंग का। हमारी कंट्री की सरकार ने डीए और डीआर बढ़ा दिया है फर्स्ट ऑफ जुलाई 2021 से, मतलब बढ़ाया इसको लेट गया है पर फर्स्ट ऑफ जुलाई से इंप्लीमेंट होगा। अब नया डीए मतलब डीएनएस अलाउंस और डीएनएस रिलीफ कितना है, सत्रह परसेंट, ग्यारह परसेंट, अट्ठाईस परसेंट, इकतीस परसेंट। स्टूडेंट्स जो डीए और डीआर होता है ना, ये दिया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ को। डीए होता है सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए, डीआर होता है रिटायर्ड एम्प्लॉयज़ के लिए। ये क्यों दिया जाता है? क्योंकि पे कमीशन तो आता है छः सात आठ साल के गैप के बाद। आखिरी पे कमीशन 2016 में था, अगला पता नहीं कब आएगा। क्या उसके बीच में उनकी सैलरी नहीं बढ़ती? तो बढ़ती है, वो डी और डी आर के थ्रू बढ़ती है। तो गवर्नमेंट डी डी आर को बढ़ाती रहती है। जब अगला पे कमीशन आएगा, जितना भी होगा डी डी आर उसको फिर से जीरो कर दिया जाएगा क्योंकि पे बढ़ चुकी है, फिर उसको बढ़ाना शुरू किया जाए, ठीक है। बिल्कुल ही सही आंसर स्टूडेंट्स ऑप्शन बस ये आप लोगों ने बिल्कुल सही बता दिया। अट्ठाईस परसेंट कर दिया है हमारी कंट्री गवर्नमेंट ने डी ए और डी आर को। तो ये दो हज़ार बीस जनवरी 2020 से नहीं बढ़ा था, हर छः महीने में बढ़ना चाहिए, पर कोविड की वजह से नहीं बढ़ा था, तो इसको ऑलमोस्ट डेढ़ साल के गैप के बाद यहाँ पर बढ़ाया गया, ठीक है। आखिरी पार्ट स्टूडेंट्स हमारी क्लास का लास्ट 14 क्वेश्चन, जल्दी से थोड़ी स्पीड के साथ खत्म करते हैं, मैं आप लोगों को और टाइम नहीं लेना चाहूंगा। पहला क्वेश्चन स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का, सुंदरबन नेशनल पार्क जो कि एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, कौन सी स्टेट में है? असम, वेस्ट बंगाल, पंजाब, केरला। सुंदरबन नेशनल पार्क स्टूडेंट्स आपको मिलेंगे इंडिया की स्टेट वेस्ट बंगाल के अंदर। आपको बहुत अच्छे से मैप पे दिखाता हूँ, देखो ये जो है ना सुंदरबन डेल्टा, ये बनाती है रिवर गंगा, ठीक है, गंगा नदी बनाती है। डेल्टा एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो नदी की वजह से बनता है, नदी के सेडिमेंटेशन फ्लो की वजह से। इंडिया और बांग्लादेश के बॉर्डर पे आपको मिलेगा सुंदरबन, ठीक है, और यहाँ पर इंडियन साइड में आपको मिलेगा Sundarban national park. Royal Bengal tiger बहुत ज़्यादा फेमस है सुंदरबन नेशनल पार्क के। बिल्कुल सही स्टूडेंट्स, चलते हैं अपने दूसरे क्वेश्चन पे। स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का क्वेश्चन, क्या करेंसी है कंट्री की जॉर्जिया की? है कहाँ जॉर्जिया, मैं आपको दिखाता हूँ। क्या जॉर्जिया की करेंसी है? लारी, सेदी, फोरित, क्विट्जल। असल में स्टूडेंट्स ये जो कंट्री है, ये जो कंट्री है जॉर्जिया, इसकी करेंसी क्या है? जॉर्जिया की जो करेंसी है स्टूडेंट्स वो है ऑप्शन नंबर ए लारी, ठीक है। तो अगर आप देखो ये ऊपर रशिया है, नीचे सारी मिडल ईस्टर्न कंट्रीज है, बीच में थोड़ी बहुत कंट्री फंसी हुई है जॉर्जिया, अर्मेनिया और अजरबैजान। अर्मेनिया और अजरबैजान आपको याद होगा लड़ भी पड़े थे कुछ महीने पहले। ये कंट्री है जॉर्जिया। जॉर्जिया की जो कैपिटल है इसका नाम है तिब्लिसी कैपिटल है, इसकी करेंसी है जॉर्जियन लारी, ठीक है। आगे चलते हैं, चलते हैं स्टूडेंट्स अपने थर्ड क्वेश्चन पे। Current affairs कैटेगरी क्वेश्चन है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने रिसेंटली इनॉग्रेट किया है इंटरनेशनल कॉपरेशन और कन्वेंशन सेंटर, इसका नाम है रुद्राक्ष। आपने जरूर इसकी इमेजेस देखी होंगी, शिवलिंग की तरह आपको दिखने को मिलेगा। ये कॉपरेशन और कन्वेंशन सेंटर कहाँ खोला गया है? अहमदाबाद, वाराणसी, कोलकाता, देहरादून। कोशिश करो। बिल्कुल स्टूडेंट जो सही आंसर है इस क्वेश्चन का वो है इसको खोला गया है in the city of Varanasi, Uttar Pradesh, ठीक है। अब ये जो खोला गया सेंटर, ये असल में जापान की कॉपरेशन के साथ खोला गया। तभी जब हमारे कंट्री के प्राइम मिनिस्टर बात कर रहे थे इस इनॉग्रेशन के टाइम पे, उन्होंने जापान के पुराने प्राइम मिनिस्टर शिंजो आबे के बारे में बात करी। अब तो जापान के नए प्राइम मिनिस्टर है योशिहिडे सुगा। तो जापान में एक सिटी है क्योटो, जो कि उनकी एक तरह से ट्रेडिशनल रिलीजियस सिटी है, उसी तरह से डेवलप किया जा रहा है यहाँ पर वाराणसी को, जो हमारे कंट्री के प्राइम मिनिस्टर का संसदीय क्षेत्र भी है। चलते अपने फोर्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है हमारा Current Affairs कैटेगरी स्टूडेंट्स, वो कौन सी यूनियन टेरिटरी है जिसने साइन किया एक एग्रीमेंट सिक्किम स्टेट के साथ? एग्रीमेंट में ये लिखा हुआ है कि सिक्किम स्टेट इस यूनियन टेरिटरी को सिखाएगा कि ऑर्गेनिक कैसे बनना है 2025 तक। ऑर्गेनिक बनने का मतलब होता है कि जब आप एग्रीकल्चर करते हो, आप फर्टिलाइजर्स, केमिकल ये सब यूज नहीं करते हो। तो सिक्किम क्यों सिखाएगा? क्योंकि सिक्किम खुद एक ऑर्गेनिक स्टेट है, हमारी कंट्री की पहली ऑर्गेनिक स्टेट, हमारी कंट्री की पहली ऑर्गेनिक यूटी है लक्षद्वीप। यहाँ पर किस यूनियन टेरिटरी की बात होगी? अंडमान निकोबार, चंडीगढ़, पुडुचेरी, लद्दाख। बिल्कुल ही जो स्टूडेंट सही आंसर है वो है Ladakh union territory. Ladakh union territory hundred percent organic होना चाहता है 2025 तक, जिसके लिए उन्होंने एक एग्रीमेंट साइन कर लिया है सिक्किम के साथ, ठीक है। तो आप देख सकते हैं Ladakh signs MOU with Sikkim to turn union territory organic by 2025। चलते अपने पांचवें क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है Current Affairs कैटेगरी का आप लोगों के सामने। पहला ग्रेन डिस्पेंसिंग एटीएम हमारी कंट्री में खोला गया है किस सिटी में? ग्रेन डिस्पेंसिंग एटीएम मतलब अनाज इसमें से निकलेगा। कहाँ खोला गया है? गुरुग्राम, पुणे, पटना, रायपुर। तो स्टूडेंट्स हमारी कंट्री का पहला ग्रेन डिस्पेंसिंग एटीएम को खोला गया है in the city of Gurugram, Haryana, ठीक है।
तो India first grain ATM setup in Gurugram, Gurugram जो कि हरियाणा में, वहां पर खोला गया है हमारी कंट्री के पहले ग्रेन डिस्पेंसिंग एटीएम को। छठवां question current affairs category question आपसे पूछा जा रहा है, एनटीपीसी रिन्यूएबल एनर्जी सेटअप करेगा इंडिया का पहला green hydrogen based mobility project, कौन सी स्टेट या यूटी में इसको बनाया जाएगा? तो एनटीपीसी रिन्यूएबल एनर्जी जो कि एक सब कंपनी एनटीपीसी के अंदर ये बनाएगा हमारी कंट्री, कौन सी स्टेट में? सिक्किम, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख या गोवा? बिल्कुल स्टूडेंट सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी लद्दाख। लद्दाख में बनाया जाएगा हमारी कंट्री का पहला green hydrogen based mobility project. चलते अपने देख लेते हैं news article, NTPC green energy arm to set up nation's first green hydrogen mobility project in Ladakh. आपको पता है स्टूडेंट्स, हम लोग हाइड्रोजन इकोनॉमी बनाने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब हाइड्रोजन को फ्यूल की तरह यूज़ किया जाए, आसान मतलब किया जा सकता है पर थोड़ा समझना मुश्किल है, थोड़ा टेक्निकली हमको और यहाँ पर एडवांस होना पड़ेगा तो ये चीज़ें की जा सकती है। सातवां question current affairs category question आप लोगों के सामने, Bastille Day, recently Bastille Day को सेलिब्रेट किया गया as the national day of which country? आपने अगर सतवीं या आठवीं क्लास में हिस्ट्री पढ़ी आपको पक्का आता होगा बैस्टिल डे किस कंट्री से जुड़ता है, Russia, USA, France, Germany. वैसे तो मैंने इस इमेज में भी आपको एक बहुत बड़ा हिंट दे दिया, यहाँ से भी आप बता सकते हो। Bastille Day which was celebrated recently is the national day of which country? Russia, USA, France, Germany. बिल्कुल इसी आंसर स्टूडेंट्स फ्रांस। ये जुड़ा हुआ है फ्रांस के रेवोल्यूशन, फ्रेंच रेवोल्यूशन से। तो मैं आपको बताता हूँ, बैस्टिल डे असल में मार्क करता है कि जब बैस्टिल को गिराया गया था, ये एक मिलिट्री फोर्ट्रेस थी और एक प्रिजन थी जो फोर्टीन ऑफ जुलाई 1789 को गिरा दी रेवोल्यूशनरीज ने ड्यूरिंग द फ्रेंच रेवोल्यूशन। जो प्रिजनर्स थे उनको यहाँ पर से बाहर निकाल दिया गया था, इसको बोलते हैं बैस्टिल डे। ठीक है, चलते अपने आठवें क्वेश्चन पे। क्वेश्चन स्टूडेंट्स current affairs category का, national award winning actress Surekha Sikri जिनको आप देख रहे हो, she recently passed away, 16 जुलाई 2021 को इनकी डेथ होगी। इन्होंने एक बहुत ही इंटीग्रल रोल निभाया था एक ऐसी टीवी शो में जो ट्रांसफॉर्मेटिव था, सोसाइटी की सोच बदली उस टीवी शो ने। क्या नाम था उस टीवी शो का? बालिका वधू, नाना देश लाडो, उतरन या फिर फुलवा। तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, बालिका वधू। जरूर आपने थोड़ा बहुत ये शो कभी सुना होगा या देखा होगा, आपके घर में कोई देखता था तो आपने कभी थोड़ा बहुत देखा होगा कैसे ये हमारी कंट्री की सोसाइटी को एक नई सोच देता था। ठीक है, तो इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल था इनका, इनको मुझे याद नहीं इनका कैरेक्टर का नाम क्या था, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाते थे बालिका वधू टीवी शो में। रिसेंटली she passed away. चलते हैं स्टूडेंट्स हम अपने नौवें क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है current affairs कैटेगरी का, वो कौन सी स्टेट के चीफ मिनिस्टर हैं जिन्होंने लॉन्च कर दिया है electric bike taxi scheme? Which state chief minister has launch an electric bike taxi scheme? Madhya Pradesh, Telangana, Karnataka, Odisha. किस स्टेट के चीफ मिनिस्टर ने इलेक्ट्रिक बाइक टैक्सी स्कीम को रिसेंटली शुरू किया है ताकि कुछ हद तक कार्बन एमिशंस कम किया जा सके, पोल्यूशन कम किया जा सके? कर्नाटका। मैं आपको दिखाता हूँ, कर्नाटका के CM B S Yediyurappa unveils Karnataka electric bike taxi scheme. ठीक है, चलते हैं, बिल्कुल से नवीन बिल्कुल से आप बता रहे हो। चलते हैं अपने दसवें क्वेश्चन पे स्टूडेंट्स। हमारी कंट्री के लिए बिल्कुल भी अच्छी न्यूज़ नहीं है current affairs की।
Pulitzer Prize winning Indian photo journalist Danish Siddiqui, recent इनकी डेथ हो गई, ये कवर कर रहे थे अफगानिस्तान में clashes between Taliban and Afghan forces. Sixteen of July 2021 को रिपोर्ट किया गया इनकी डेथ होगी। वैसे डेथ थर्टीन या फोर्टीन की रात को हुई थी। आपसे पूछा रहे किस इंटरनेशनल न्यूज एजेंसी के लिए काम करते थे, किसको, किस इंटरनेशनल न्यूज एजेंसी के लिए काम कर रहे थे अफगानिस्तान में? अल जजीरा, र्यूटर्स, एएफसी या बीबीसी। बिल्कुल ही स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का सही आंसर है, काम करते थे असल में रूटर्स के लिए। रूटर्स एक इंटरनेशनल मीडिया फर्म है, आपको यूट्यूब पे बहुत सारी इनकी वीडियोस मिलेगी। इनके लिए कवर कर रहे थे क्लैशेस को और उन क्लैशेस के दौरान इनकी यहाँ पर रिसेंटली डेथ होगी। बाद में अफगानिस्तान में जो तालिबान एक तरह से टेररिस्ट ग्रुप कह सकते हैं, उन्होंने यहाँ पर बोला कि देखो हमारे हमारे हिसाब से तो हमने हमारे क्लैश में इनकी डेथ नहीं हुई, तो वो एक तरह से बस जस्टिफिकेशन दे रहे हैं क्योंकि उनको पता है अगर इंडियंस भी अपना एक तरह से थोड़ा गुस्सा दिखाएंगे तालिबान पे तो उनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा इस रीजन में रहना, ठीक है। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने ग्यारहवें क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन है हमारा सोशल स्टडीज का, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। कार्मन लाइन जो कि रिसेंटली बहुत न्यूज में थी, कार्मन लाइन क्या बताती है? Mean sea level, edge of the space, green house gas emission या फिर weather forecast. Kármán line which was making news recently is used to determine which factor? क्या चीज बताती है कार्मन लाइन? कोशिश करो इस क्वेश्चन को आंसर करने की। स्टूडेंट्स इसका जो बिल्कुल ही सही आंसर है, कार्मन लाइन असल में हमको समझाती है एज ऑफ द स्पेस, मतलब स्पेस कहाँ पर खत्म हो रहा है। मैं आपको एक इमेज में दिखाता हूँ, अच्छे से समझ लगेगा। अर्थ, ट्रोपोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर, मीजोस्फियर, फिर आता है कार्मन लाइन। ये हमने एक लाइन ड्रॉ करके रखी है, इसके हिसाब से इसके नीचे अर्थ का एटमॉस्फेयर और इसके ऊपर है स्पेस, ठीक है। तो रिचर्ड ब्रांसन रिसेंटली स्पेस में गए थे, उन्होंने कार्मन लाइन को क्रॉस नहीं किया तो दुनिया भर के लोगों ने बोलना शुरू किया कि वो असल में स्पेस में गए ही नहीं, वो पहले ही वापस आ गए, ठीक है। चलते अपने बारहवें क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है स्टूडेंट्स हमारा यहाँ सोशल स्टडीज का, बोल बम यात्रा इंडिया की कौन सी स्टेट की हिंदू पॉपुलेशन की एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। Bol Bam Yatra is usually held in which Indian state by devotees of Hindu religion? Uttar Pradesh, Orissa, Madhya Pradesh या बिहार। किस स्टेट से जुड़ती है बोल बम यात्रा? बिल्कुल स्टूडेंट जो सही आंसर है वो है option number B, Orissa state. तो पिछले साल भी उड़ीसा को बोलबम यात्रा को रोकना पड़ा था कोविड नाइन्टीन की वजह से, और इस बार भी वेव थ्री को देखते हुए इसको कैंसिल कर दिया गया है। आपको पता है यात्रा जो भी थी हमारी कंट्री में ऑलमोस्ट सभी को कैंसिल कर दिया गया, ठीक है। चलते हैं स्टूडेंट्स आज की क्लास के हमारे सेकंड लास्ट क्वेश्चन पे। बस हमारे आलोक दो क्वेश्चन बचे हैं। सेकंड लास्ट क्वेश्चन, फाइनेंस और बैंकिंग आप लोगों के सामने। एनईएफटी फुल फॉर्म क्या एनईएफटी की? National emergency fund for traders, national electronic fund transfer, national emergency fund transfer, national electronic financial trust. इसका स्टूडेंट्स बिल्कुल ही सही आंसर है एनईएफटी होता है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर। 2005 में आरबीआई को लेकर आया था। हमारी कंट्री में पेमेंट ट्रांसफर करने के लिए नेफ्ट को यूज किया जाता है। आज का स्टूडेंट्स हमारा आखिरी क्वेश्चन, इनकम टैक्स से रिलेशन में फॉर्म 61 किससे एसोसिएटेड होता है? वो पर्सन जिनको टैक्सेबल इनकम नहीं होती, वो पर्सन जो कि एग्रीकल्चर इनकम पे डिपेंड करते हैं, वो लोग जो ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन बी दोनों में आ जाते हैं, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो बिल्कुल स्टूडेंट्स इसका सही आंसर है फॉर्म 61 जुड़ता है असल में पर्सन विद एग्रीकल्चर इनकम के साथ। इसके साथ स्टूडेंट्स हमने ये पूरी क्लास यहाँ पर कर लिया कवर। यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे और अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे मेरे पूरे हफ्ते की क्लासेस, तो वैसे संडे में बस एक ही क्लास है, संडे और कोई क्लास नहीं होती, तो मंडे से स्टूडेंट्स हमारी सारी क्लासेस शुरू हो जाएंगी। डेली Current Affairs की class bank ladder YouTube channel पे रोज सुबह 10 से 11 होती है।
मंडे टू सैटरडे। फिर एक हम रखते हैं स्पेशल मैप क्लास, बीस पच्चीस मिनट की क्लास में मैं आपको मैप के थ्रू दुनिया में कोई एक एरिया दिखाता हूँ, फिर उसके बेसिस पे हम क्वेश्चन करते हैं। ये होती है मंडे शाम को साढ़े सात से आठ, same YouTube channel bank ladder. फिर सिक्स मंथ्स रिवीजन क्लास होती है स्टूडेंट्स ट्यूसडे शाम को सात से आठ। इसमें कोई एक कैटेगरी पिछले छः महीने के हिसाब से रिवाइज करते हैं, क्वेश्चन आंसर्स भी किए जाते हैं। फिर स्टूडेंट्स यहाँ पर फ्राइडे शाम को होती है full week current affair revision class और फ्राइडे दोपहर को होती है तीन से साढ़े तीन, twenty best questions of banking and economy class. सब कुछ ये जो क्लासेज है बैंक लैडर यूट्यूब चैनल पे होती है, ठीक है। अगर स्टूडेंट्स आप लोग अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे एक्टिव हो, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, मेरी प्रोफाइल abhinav joshi नाम से। जो भी क्लासेस मैं अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर लेता हूँ सबका आपको लिंक यहाँ पर आना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा एक और बहुत ईजी काम आप कर सकते हो कि टेलीग्राम चैनल आप मेरा ज्वाइन करो, यहाँ पर यूट्यूब की क्लासेस, यहाँ पर अनअकैडमी क्लासेस, क्लासेस की पीडीएफ, सब कुछ इस टेलीग्राम चैनल पे मैं डाल देता हूँ। C A by Abhinav Joshi Unacademy, एक एक डिटेल क्लास शुरू होने से पहले यहाँ पर मैं डाल देता हूँ, ठीक है। इसको आप ज्वाइन कर सकते हो स्टूडेंट्स। उसके अलावा आपको बता दूं, कोई भी कोर्स परचेज करना हो किसी भी ड्यूरेशन के लिए अनअकैडमी प्लेटफॉर्म से, रेफरल कोड यूज करो A B H I five zero, additional ten percent off आपको बिल्कुल मिल जाएगा। कोई भी कोर्स लेना हो, सिर्फ बैंकिंग नहीं, कोई भी कोर्स, ठीक है। स्टूडेंट्स अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे एक रिपोर्ट और विन इनिशिएटिव चल रहा है। अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई एजुकेटर ने आपके सामने ऐसा कंटेंट रखा है जो इनअप्रोप्रिएट है, आप उस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में जाके रिपोर्ट कर सकते हैं, बदले में आपको अनअकैडमी यहाँ पर एक अवार्ड भी जरूर देगा, ठीक है स्टूडेंट्स। इसके साथ इस क्लास में जितने क्वेश्चन, जितने न्यू, जितने टॉपिक्स मुझे कवर करने थे मैंने कवर कर लिए हैं। आई होप ये क्लास आपको यूजफुल रही, आपने कुछ नया सीखा। अगर स्टूडेंट्स आपके लिए क्लास अच्छी थी, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, बैंक लैडर यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो जहाँ मैं डेली क्लासेस लेता हूँ। इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, इसको स्टूडेंट्स आप शेयर भी कर सकते हो। Thank you very much for joining, thank you everyone, thank you. बिल्कुल ज्योति, यहाँ पर आपको डेली बिल्कुल क्लासेस मिलेंगी। Thank you everyone, I hope ये क्लास आपको अच्छी लगी, आपने कुछ नया सीखा। आई होप आप अच्छे से मैं आपको सब कुछ चीज़ें यहाँ पर समझा पाया। तो इसके साथ स्टूडेंट्स इस क्लास में जितना कुछ मुझे कवर करना था मैंने कवर कर लिया। Thank you for joining. मिलते हैं हम लोग अपनी अगली क्लास के अंदर, जो कि होगी इस चैनल पे होगी स्टूडेंट्स अगली क्लास हमारी संडे को। वैसे तो अगले हफ्ते से सैटरडे भी शुरू करूँगा, सैटरडे भी करूँगा, संडे भी। और अगर डेली क्लासेस आपको लगानी है आप बैंक लैडर यूट्यूब चैनल को बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है students. Thank you for joining, have a very successful day. इसके बाद आप रेस्ट करो, खाओ पियो, एंजॉय करो, और अब हम लोग मिलते हैं अपनी क्लास के अंदर, नेक्स्ट क्लास के अंदर। Thank you everyone, thank you. बिल्कुल कि मैं भी चाय पी लेता हूँ, आप भी चाय पी लो। Thank you students.